Hello everyone, this is Anurag Baghel and welcome to Magnet Brain, जहां बच्चों आपको क्लास केजी से क्लास ट्वेल्थ तक फ्री एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है। और अगर इसी सिलसिले को हम देखें तो इसी फ्री एजुकेशन के सिलसिले में साइंस स्ट्रीम की मैग्नेट ब्रेन पे सबसे बेस्ट टीम आपको 11th और 12th पढ़ा रही है, जो 100% क्वालिटी और फ्री एजुकेशन आपको प्रोवाइड कर रही है। यहां पे एक सब्जेक्ट नहीं, चाहे फिजिक्स हो, चाहे Chemistry हो, चाहे बायोलॉजी हो, चाहे मैथ्स हो, चारों सब्जेक्ट धुआंधार और धांसू टीचर के द्वारा आपको पढ़ाए जा रहे हैं, ताकि आप अपनी लाइफ में सबसे बेस्ट से बेस्ट कर सकें। और इसी का एक मेंबर मैं भी हूं, जो आपको आज मैं Chemistry पढ़ाने वाला हूं। और उस Chemistry में आज मैं क्या बात करने वाला हूं, जैसे कि मैंने पिछले लेक्चर में आप लोगों से बात करी थी क्लास 11th का चैप्टर s-block element, और s block element हमने पूरा खत्म कर दिया। अब बारी है इसकी NCERT एक्सरसाइजेस की। तो आप देखिएगा NCERT एक्सरसाइजेस जब अपन करेंगे और उस एक्सरसाइजेस का मैं सॉल्यूशन दूंगा तो मोस्ट ऑफ द चीजें आप लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। जैसे s block element में अल्कली मेटल आता है, अल्कलाइन अर्थ मेटल आता है। तो अल्कली मेटल की मैंने आपको फिजिकल प्रॉपर्टी ऑलरेडी डिस्कस करी हुई है। आप तो सर्च करेंगे डायरेक्ट कि भैया s block element या अल्कली मेटल फिजिकल प्रॉपर्टीज, आपको वीडियो आ जाएगा। अल्कलाइन अर्थ मेटल का पूरी केमिकल प्रॉपर्टी या फिजिकल प्रॉपर्टी सबके वीडियोस आपको मिल जाएंगे। सारे क्वेश्चन वही पूछे गए हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चन हैं जो आपको मैं सॉल्व कराऊंगा जो क्वेश्चन के फॉर्मेट में दिए हुए हैं, लेकिन कुछ बेसिक चीजें मैं आपको ओवरव्यू देते हुए चलूंगा उन चीजों का। हर एक क्वेश्चन आपके सामने डिस्कस करूंगा, चिंता की बात नहीं है, लेकिन आपको पूरा फोकस बनाए रखना है, क्योंकि बेटा ये जो NCERT एक्सरसाइजेस है इसके कुछ क्वेश्चन अगर आप कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, आप अगर नीट और जेई की तैयारी कर रहे हो तो एज इट इज क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो क्या शुरू करें आज की कहानी? तो जोश और जुनून के साथ अपने कॉपी और पेन निकाल लीजिए और आज की इस गाथा में मेरे संग शुरू हो जाइए। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है मेरा? सबसे पहला क्वेश्चन जो मुझे दिया हुआ है वो दिया है what are the common physical and chemical features of alkali metal. ठीक है, फिजिकल और केमिकल फीचर्स आप लोगों को क्या देखने मिलते हैं, मैं जस्ट ओवरव्यू दे रहा हूं, डिटेल में मैं इस लेक्चर को पढ़ा चुका हूं। देखिएगा, अगर आप फिजिकल और केमिकल फीचर्स के बारे में बात करेंगे अल्कली मेटल के, तो सबसे पहले मैं देख लेता हूं अल्कली मेटल कौन कौन सी होती है। देखना भैया, लिखने में बहुत लंबा लेक्चर जाएगा, मैं लेंदी नहीं करूंगा। अल्कली मेटल्स कौन कौन सी होती हैं आप लोगों को पता है, ली, ना, के, आर बी, सीज फरार हो गए, ये अल्कली मेटल होती हैं। इनके अगर मैं फिजिकल फीचर्स के बारे में बात करूं, डेप्थ में मैं पूरा पढ़ा चुका हूं आप लोगों को, फिजिकल फीचर्स के बारे में बात करूं तो बोलने की जरूरत नहीं है। सबसे पहले फिजिकल फीचर क्या देखते हैं, इनकी एटॉमिक रेडाई के बारे में क्या देखते हैं, एटॉमिक रेडाई के बारे में क्या देखते हैं, इनकी एटॉमिक रेडाई के बारे में। नीचे जैसे जैसे जाते हैं, as we go down the group, बोलो as we go down the group, as we go down the group, down the group, atomic radii क्या होती है, down the group atomic radii क्या होती है, इंक्रीज होती है। एटॉमिक रेडाई क्या होती है, इंक्रीज होती है। क्यों होती है एटॉमिक रेडाई नीचे जाने पे इंक्रीज? क्या आपको इसकी वजह पता है ना? जैसे जैसे नीचे जाते जाते हैं नंबर ऑफ शेल बढ़ते जाते हैं, मतलब मैं लिख सकता हूं because number of shell या ऑर्बिट। हाँ जी हाँ, इसी को प्रिंसिपल क्वांटम नंबर से भी रिप्रेजेंट किया जाता है, because as we go down the group number of shell या ऑर्बिट क्या होते जाते हैं, इंक्रीज होते जाते हैं। चलो रे भैया बढ़िया है, एटॉमिक रेडियाई हमको पता चल गई। दूसरी प्रॉपर्टी के बारे में बात करूं, आयोनाइजेशन एनर्जी के बारे में। किसके बारे में बात करूं? आयोनाइजेशन एनर्जी। चलो अब सुनना, वाला गाना सुना है, जहां भी मैं जाती हूं वहीं चले आते हो, चोरी चोरी मेरे दिल में समाते हो। तो जहां भी मैं जाती हूं वहीं चले आते हो, इस वर्ड का क्या मतलब है यहां पे? इस वर्ड का यह मतलब है कि एटॉमिक रेडियाई जहां भी जाती है आयोनाइजेशन एनर्जी उसके साथ जाती है। समझना, अगर साइज बढ़ रहा है तो न्यूक्लियस से इलेक्ट्रॉन दूर जाता जा रहा है, तो भैया साइज बढ़ रहा है तो न्यूक्लियस से जब इलेक्ट्रॉन दूर जाता जा रहा है, मतलब रेडियस बढ़ रही है, तो आयोनाइजेशन एनर्जी घटती है। ये कॉन्सेप्ट हमको पता है। मतलब as we go down the group अगर एटॉमिक रेडियाई क्या हो रही है, बढ़ रही है, मतलब as we go down the group ionization energy क्या होगी, as we go down the group, down the group ionization energy क्या होती जाएगी, डिक्रीज होती जाएगी। क्यों? अब मैं डेप्थ में नहीं बताऊंगा, because electrons are getting away from the nucleus, तो उनको निकालने में लगने वाली एनर्जी कम लगेगी। ये सब मैं डिटेल में डिस्कस कर चुका हूं, मैं जस्ट एक ओवरव्यू दे रहा हूं इन सब चीजों का। चलो ठीक है सर, तीसरी बात करें इनकी फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में। तीसरी बात करूं मैं इनकी फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में, क्या है इनकी फिजिकल प्रॉपर्टी? चलो मैं बात करूं भैया इनकी मेटालिक कैरेक्टर के बारे में। किसके बारे में बात कर लूं? मेटालिक कैरेक्टर के बारे में बात कर लूं। अगर मैं इनके मेटालिक कैरेक्टर के बारे में बात करूं, नीचे जा रहे हैं, साइज बढ़ता जा रहा है, साइज बढ़ता जा रहा है तो न्यूक्लियस से इलेक्ट्रॉन की दूरी बढ़ती जा रही है, मतलब इलेक्ट्रॉन आसानी से निकलते जाएंगे। और मेटल की तो यही टेंडेंसी होती है कि जो जितने आसानी से इलेक्ट्रॉन दे दे वो उतनी अच्छी मेटल, क्योंकि मेटल क्या है, कुछ और नहीं, मेटल का मेटालिक कैरेक्टर इलेक्ट्रॉन की वजह से ही होता है कि भैया मेटल का मेटालिक कैरेक्टर इलेक्ट्रॉन की वजह से ही होता है। जो जितने आसानी से इलेक्ट्रॉन दे दे वो उतनी अच्छी मेटल और वो उतना अच्छा इलेक्ट्रोपॉजिटिव मेटल। तो या मैं तो डायरेक्ट ये लिख दूं कि भैया मैं मेटालिक कैरेक्टर के बारे में बात करूं, या मैं ये लिख दूं मैं इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर के बारे में बात करूं, इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर के बारे में बात करूं, इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर के बारे में बात करूं, तो as we go down, as we go down, as we go down it increases, it increases, it increases. ठीक है सर, बिल्कुल सही है सर। तीसरी प्रॉपर्टी आपने मेटालिक कैरेक्टर के बारे में भी बता दी। चलिए चौथी फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में बात करता हूं, चौथी फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में बात करता हूं। बने रहना है, रिवीजन हो जाएगा, अच्छी बात। मैं हमेशा सोचता हूं यार कम बताऊं कम बताऊं, लेकिन अंदर का वो जो टीचर है ना, हर इंसान के अंदर एक जानवर होता है ना, तो मेरे अंदर वो जो टीचर वाला फील है ना वो जाता ही नहीं। लगता सभी बता दो मेरे बच्चे हैं यार, जितनी बार रिविजन करेंगे उतना अच्छा होगा, क्योंकि what makes you perfect ultimately the practice makes you perfect. मेरे बच्चों अगर आप मेरे से जुड़े हुए हैं तो अल्टीमेटली अपना एम ये है, जो करें परफेक्ट करें और जोश और जुनून के साथ करें। मैं एक ही वर्ड पे भरोसा रखता हूं, जोश और जुनून के। किस पे? जोश और जुनून पे। और कौन कहता है इनऑर्गेनिक टफ है, एक बार पढ़ के तो देखो, हमेशा अपना ये मोटिव रहा है। चौथी बात कर लूं मैं इनके किसके बारे में, डेंसिटी के बारे में। चलो डेंसिटी के बारे में बात कर लूं। डेंसिटी क्या होती है भैया? डेंसिटी होती है sir mass by volume, mass by volume. नीचे जैसे जैसे जाते जा रहे हो मास भी बढ़ रहा है, वॉल्यूम भी बढ़ रहा है, लेकिन मास का बढ़ना वॉल्यूम के बढ़ने की तुलना में ज्यादा होता है। तो डेंसिटी नीचे जाने पे क्या होनी चाहिए? डेंसिटी बढ़नी चाहिए। जनरली मैं लिख दे रहा हूं यहाँ पे, generally increase, generally increase as we go down, as we go down, as we go down. चलो भैया ठीक है, क्यों? क्योंकि सर मास भी बढ़ रहा है, वॉल्यूम भी बढ़ रहा है, लेकिन मास का बढ़ना वॉल्यूम के बढ़ने की तुलना में ज्यादा है, इसलिए डेंसिटी बढ़ेगी। तो ऑर्डर तो ये होना चाहिए था, लीना के आरबीसीज। ठीक है, फरार के बारे में, फ्रांशियम के बारे में हम बात नहीं करते बेटा, क्यों? क्योंकि तुम रेडियो एक्टिव हो। कैसे हो? रेडियो एक्टिव, सुना है ना गाना, क्योंकि तुम रेडियो एक्टिव हो। लेकिन जब जब Chemistry आएगी एग्जामिनर एक्सेप्शन लेके आएगा, समझना जी, क्योंकि chemistry is all about exception. हर एक चीज पढ़ते हैं उसके पीछे एक्सेप्शन होता है, लेकिन ये जो पेयर है इसमें एक्सेप्शन देखने अपने को मिल जाता है, ये उठ के इधर आ जाता है। क्यों? क्योंकि अगर पोटेशियम की डेंसिटी क्या हो जाती है, कम हो जाती है सोडियम की तुलना में, तो ये ऑर्डर ना देख के ये ऑर्डर गलत हो गया। सही ऑर्डर क्या होता है? लिथियम, पोटेशियम, फिर सोडियम, फिर रुबिडियम, फिर सीजियम। इस सारी कहानी को मैं आप लोगों को बता चुका हूं। चलो फिफ्थ कहानी के बारे में बात करें, किसके बारे में बात करें? फिफ्थ कहानी के बारे में बात करें। डेंसिटी देख ली हमने, हाँ सर देख ली हमने। हो सकता है पोटेशियम की में वॉल्यूम का बढ़ना ज्यादा हो गया होगा मास के बढ़ने की तुलना में, तो इसलिए उसकी डेंसिटी क्या, उसकी डेंसिटी क्या हो गई, कम हो गई। चलो ठीक है सर, अब बात कर लेते हैं हम किसके बारे में, फ्लेम कलरेशन के बारे में। फ्लेम कलरेशन सब डिटेल में मैंने बताया हुआ है मेन लेक्चर में। फ्लेम कलरेशन के बारे में, फ्लेम कलरेशन के बारे में बात करूं, अगर मैं फ्लेम कलरेशन के बारे में बात करूं तो होता क्या है, एक तो इनकी आयोनाइजेशन एनर्जी कम होती है, तो इलेक्ट्रॉन जब अपन इनको फ्लेम के सामने रखते हैं तो इलेक्ट्रॉन आसानी से एक्साइट होकर चला जाता है, आसानी से हायर एनर्जी लेवल पे चला जाता है। और जब ये हायर एनर्जी लेवल पे गया, समझना, जब ये फ्लेम में इनको रखा, अब जब इलेक्ट्रॉन हाई एनर्जी लेवल पे गया, समझ रहे हो, तो किस करस्पॉन्डिंग एनर्जी के तहत इनमें कलर दिखाई देता है, उसे अपन कहते हैं फ्लेम कलरेशन। ठीक है, फ्लेम कलरेशन अगर अपन देख रहे हैं, क्यों कह देते हैं, बिकॉज आयोनाइजेशन एनर्जी कैसी है, इनकी आयोनाइजेशन एनर्जी लो है। कैसी है? आयोनाइजेशन एनर्जी लो है। तो कौन कौन सा फ्लेम हमको देखने मिलता है? अगर हम लिथियम की बात करें तो लिथियम कैसा दिखता है, लिकरी करके याद कराया था, लिथियम क्रिम्सन रेड कलर का दिखता है, क्रिम्सन रेड कलर का दिखता है। सोडियम की बात करूं तो भैया ना ये सोडियम, हम दिवाली में नए कपड़े पहनते हैं ना, तो ये ना ये येलो कलर का दिखाई देता है, ना ये करके याद रख लेना, सोडियम येलो कलर का दिखाई देता है फ्लेम में। ठीक है, पोटेशियम की बात करूं तो भैया हमारे इंडिया में केवी विद्यालय बहुत ज्यादा है, तो केवी करके याद रख लेना, पोटेशियम वॉयलेट कलर का होता है, वाजी वाजी वाह। अगर रुबिडियम की बात करूं तो रुबिडियम का आर पकड़ लेना, ये रेड वॉयलेट कलर का होता है, वाजी वाजी वाह, वाजी वाजी वाह। ठीक है, और मैं सीजियम की बात करूं तो सीजियम को मैं सीजियम बोल सकता हूं, सीजियम बोल सकता हूं। और समुंदर का रंग है नीला नीला, आज ब्लू है पानी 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 पानी, और दिल, ओ, अब जो भी है इसके आगे, सीजियम ब्लू कलर का होता है, सीजियम ब्लू कलर का, सी ब्लू।
ठीक है, चलो सर ये इनकी फिजिकल प्रॉपर्टी हो गई, ये इनकी जनरल क्या हो गई, फिजिकल प्रॉपर्टी हो गई। अब मैं अगर केमिकल प्रॉपर्टी के बारे में बात करूं, किसके बारे में बात करूं, केमिकल प्रॉपर्टी के बारे में बताऊं, बात करूं। केमिकल प्रॉपर्टी पे मैंने एक लेक्चर पूरा 45 मिनट का बनाया हुआ है, जस्ट ओवरव्यू दे रहा हूं कौन कौन सी केमिकल प्रॉपर्टी के बारे में आपको पढ़ना है। मैं इसमें एक और बता देता हूं फिजिकल प्रॉपर्टी, जैसे आपका, अम, photo electric effect, photo electric effect, lithium को छोड़ के सारे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट दिखाते हैं, मतलब फोटोन गिरा और इलेक्ट्रॉन निकला। क्यों? क्योंकि इनकी आयोनाइजेशन एनर्जी कम होती है, लेकिन लिथियम फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट नहीं दिखाता क्योंकि उसकी आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होती है। प्लीज इसे नोट डाउन करें आप लोग, प्लीज इसे नोट डाउन करें। क्या नोट डाउन करा आप लोगों ने? क्या नोट डाउन करा? चलो अगर नोट डाउन करा तो कहानी को समझना, कहानी को समझना। आसान जिंदगी है ना आजकल, टेक्नोलॉजी ने इतनी बढ़िया जिंदगी कर दी है कि एक बार में स्क्रीनशॉट हो जाता है। चलो मैं इनकी केमिकल प्रॉपर्टी के बारे में बात करूं। चलो अगर मैं इनकी केमिकल प्रॉपर्टी के बारे में बात करूं भैया, केमिकल प्रॉपर्टी के बारे में बात करूं तो सारी मेटल हाइड्राइड फॉर्मेशन करती हैं। क्या करती हैं? हाइड्राइड फॉर्मेशन करती हैं। हाइड्राइड फॉर्मेशन क्या होता है भैया? हाइड्राइड फॉर्मेशन क्या होता है? जब वो हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन करें। किसके साथ रिएक्शन करें? हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन करें। डिटेल में मैंने केमिकल प्रॉपर्टी दिखाई है, आप इसे वहां से देख सकते हैं। इसके अलावा भैया अगर ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करें तो ऑक्साइड फॉर्मेशन करती हैं। क्या करती हैं? ऑक्साइड फॉर्मेशन करती हैं, ठीक है, ऑक्साइड का फॉर्मेशन करती हैं। ऑक्साइड में भी हमने नॉर्मल ऑक्साइड के बारे में बात करा, पर ऑक्साइड के बारे में बात करा। नॉर्मल ऑक्साइड क्या होते हैं? Lithium L I two O. Normal oxide में ऑक्सीजन कितने पे होता है? माइनस टू पे होता है। चलो भैया पर ऑक्साइड के बारे में बात करें तो सोडियम पर ऑक्साइड बनाता था N A two O two, O two minus two, peroxide ये होता है। और सुपर ऑक्साइड के बारे में बात करूं भैया तो मेरा, अम, पोटेशियम, रुबिडियम और सीजियम ये बनाते हैं सुपर ऑक्साइड, जैसे के ओ टू। सुपर ऑक्साइड क्या होता है? ओ टू माइनस वन होता है। और सुपर ऑक्साइड सिर्फ लार्ज कैटायन ही बनाते हैं क्योंकि super oxides are only stable in presence of large cation, ये मैंने बताया था। तीसरी कहानी के बारे में मैं बात करूं हाइड्रोक्साइड फॉर्मेशन, किसके बारे में बात करूं मैं? हाइड्रोक्साइड फॉर्मेशन के बारे में बात करूं, हाइड्रोक्साइड फॉर्मेशन के बारे में बात करूं, सारी की सारी मेटल क्या बनाती हैं? हाइड्रोक्साइड का फॉर्मेशन करती हैं। और नीचे जाने पे हाइड्रोक्साइड के फॉर्मेशन की टेंडेंसी क्या होती जाती है? बढ़ती जाती है। सारी के सारे हाइड्रोक्साइड का फॉर्मेशन करेंगे और नीचे जाने पर हाइड्रोक्साइड फॉर्मेशन की टेंडेंसी क्या होती जाएगी? बढ़ती जाएगी। चलो ठीक है सर, हम देख सकते हैं। चौथी बात करूं हैलाइड फॉर्मेशन की, किसकी बात करूं? हैलाइड फॉर्मेशन की बात करूं, किसकी बात करूं? हैलाइड फॉर्मेशन की बात करूं तो सारे के सारे मेटल हैलोजन के साथ रिएक्शन करके क्या बनाते हैं? हैलाइड बनाते हैं। क्या बनाते हैं? हैलाइड बनाते हैं। क्लियर है, हमने ये देखा था। फिर हैलाइड का आयनिक कैरेक्टर क्या होता है, कोवेलेंट कैरेक्टर क्या होता है, इसको फजान रूल के साथ कनेक्ट करके मैंने आप लोगों को बताया था। ये इनकी केमिकल प्रॉपर्टी है। अब मैं इनकी एक और केमिकल प्रॉपर्टी के बारे में बात करूं कि इनमें जनरल ऑक्सीडेशन स्टेट कौन सी देखने मिलती है, तो याद रखना इनमें जनरल ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस वन देखने मिलती है। ये चीज दिमाग में बैठा लीजिए, चाहे ऑक्साइड हो, चाहे परऑक्साइड हो, चाहे सुपर ऑक्साइड हो, इनमें ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस वन ही देखने मिलती है। NCERT इंटेक्स्ट क्वेश्चन में इस पर क्वेश्चन भी पूछा गया है, NCERT इंटेक्स्ट क्वेश्चन में इस पर क्वेश्चन भी पूछा गया है। अगली केमिकल प्रॉपर्टी के बारे में बात करूं मैं तो भैया Reaction with liquid ammonia, reaction with liquid ammonia किसके बारे में? Reaction with liquid ammonia, liquid ammonia. अगर भाई ये लिक्विड अमोनिया के साथ रिएक्शन करते हैं तो मैंने बताया था मेटल जब X प्लस वाई अमोनिया के साथ रिएक्शन करेगी तो क्या क्या बनेगा? एक अमोनिएटेड मेटल आयन बनेगा। क्या बनेगा? अमोनिएटेड मेटल आयन बनेगा, अमोनिएटेड मेटल आयन बनेगा और एक क्या बनेगा? अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन बनेगा। क्या बनेगा? अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन बनेगा। अब अगर अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन बन रहा है तो इस अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन की वजह से ही, अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन की वजह से ही सॉल्यूशन कैसा होता है? डीप ब्लू कलर का होता है। सॉल्यूशन कैसा होता है? ब्लू कलर का होता है। सॉल्यूशन कैसा होता है? पैरामैग्नेटिक होता है, पैरामैग्नेटिक होता है। सॉल्यूशन कैसा होता है? कंडक्टिंग नेचर का होता है, कंडक्टिंग नेचर का होता है, कंडक्टिंग नेचर का होता है। क्लियर है? लेकिन अगर हम कहते हैं कि कंसंट्रेशन रिएक्टेंट का बढ़ाते जाएं, अगर थ्री एम से ज्यादा कर दें तो भैया ये सॉल्यूशन में ये जो अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन होते हैं ये क्लस्टर फॉर्मेशन करने लगते हैं और सॉल्यूशन ब्रॉन्ज कलर का हो जाता है। ये सारी कहानी मैंने आप लोगों को बता दी है, ये सारी कहानी मैंने आप लोगों को बता दी है। बोलो क्लियर है? यस सर क्लियर है। फिर इनका अगर नाइट्रेट बन रहा है उसका रिडक्शन, ओ, उसका थर्मल डिकम्पोजिशन ऑफ नाइट्रेट कैसा होगा, सारी कहानी केमिकल प्रॉपर्टी एक लेक्चर में मैं बता चुका हूं, आप लोग जाके देख सकते हैं। S block element, alkali metal chemical properties, उसमें सब कुछ लिखा हुआ है। क्लियर है बेटा? फिर भी मैं बताते हुए चल रहा हूं, ये नहीं कि क्वेश्चन स्किप कर दिया, मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं ये बोल के। चलिए आइए, क्योंकि आप हैं तो मैं हूं, आप बिल्कुल नहीं हैं तो मैं कुछ भी नहीं हूं यहाँ पे। क्लियर है? चलो भैया, क्या लेके आए थे, क्या लेके आएंगे जाएंगे, समझ रहे हो? जितना ज्ञान है बस आपको देके जाएंगे। बढ़ाता हूं नेक्स्ट कहानी के बारे में, नेक्स्ट कहानी के बारे में बात करता हूं। सेम वही बात करूंगा मैं किसके बारे में। दूसरा क्वेश्चन है, discuss the general characteristic and gradation of properties of alkaline earth metal. चलो रे भैया मैं बात करूं अगले क्वेश्चन की, अल्कलाइन अर्थ मेटल कौन कौन सी होती हैं, जल्दी बताइए। अल्कलाइन अर्थ मेटल कौन कौन सी होती हैं? अल्कलाइन अर्थ मेटल, ये भी क्वेश्चन अपन थ्योरी में आराम से सब कुछ देख चुके हैं। अल्कलाइन अर्थ मेटल होती हैं बे, मग, के, सर, बा, रात, जिसमें रेडियम कैसा है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट है। चलो अगर मैं इनकी भैया रेडियस के बारे में बात करूं, एटॉमिक रेडियस के बारे में बात करूं, फिजिकल प्रॉपर्टी देखना शुरू करूं, तो एटॉमिक रेडियस ग्रुप में नीचे जाने पे क्या होती जाएंगी, बढ़ती जाएंगी। लेकिन यहां सुनने वाली बात क्या है, सुनने वाली बात क्या है, इनकी एटॉमिक रेडियस अल्कली मेटल की तुलना में कम होती है, क्योंकि अगर मैं रिस्पेक्टिव पीरियड में बात करूं, क्योंकि क्या हो गया है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या हो चुका है, बढ़ चुका है। लेफ्ट से राइट जा रहे हैं, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ चुका है, इनकी एटॉमिक रेडियस अल्कली मेटल की तुलना में कम हो चुकी है। सेम वही कहानी, आयोनाइजेशन एनर्जी के बारे में बात करूं, इनकी आयोनाइजेशन एनर्जी अल्कली मेटल की तुलना में कैसी है, ज्यादा है। अल्कली मेटल की तुलना में कैसी है, ज्यादा है, ठीक है सर। और नीचे जाने पे आयोनाइजेशन एनर्जी घटती जाएगी। तीसरी मैं बात कर दूं किसके बारे में, फ्लेम कलरेशन, नहीं, आ, तीसरी डेंसिटी के बारे में बात कर दूं, डेंसिटी के बारे में बात कर दूं तो डेंसिटी मैंने आप लोगों को बता चुकी है कि इसमें क्या वेरिएशन देखने मिलता है।
आप लोग इस वीडियो को कंसल्ट कर सकते हैं, ठीक है। चौथी मैं बात कर दूं इनके बारे में, आ, चौथी एक और ले लेते हैं अपन, एटॉमिक रेडियस हो गया, आयोनाइजेशन एनर्जी हो गई, डेंसिटी हो गई, ठीक है। हाँ, फ्लेम कलरेशन के बारे में बात कर दूं, फ्लेम कलरेशन के बारे में बात करूं तो फ्लेम कलरेशन में मैंने बताया था कि बेरिलियम और magnesium, beryllium and magnesium flame colouration नहीं दिखाते हैं, नहीं दिखाते हैं। क्यों? क्योंकि इनकी आयोनाइजेशन एनर्जी कैसी होती है, ज़्यादा होती है। लेकिन अगर बात करें कैल्शियम की बात कर दूं, स्ट्रॉन्शियम की बात कर दूं और, अ, बेरियम की बात कर दूं, तो कैल्शियम कैसा होता है, ब्रिक रेड कलर का होता है, ब्रिक रेड कलर का होता है, हम डिस्कस कर चुके हैं। Strontium, strontium crimson red colour का होता है, हम देख चुके हैं, क्रिम्सन रेड कलर का होता है, हम देख चुके हैं। बेरियम एप्पल ग्रीन कलर का होता है, हम सब कुछ देख चुके हैं, एप्पल ग्रीन कलर का होता है, हम देख चुके हैं, ठीक है सर। ये इनकी जनरल हमने फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में बात करी, किसके बारे में बात करी, फिजिकल प्रॉपर्टी। इसके अलावा सेम केमिकल प्रॉपर्टी में भी हमने किस किस के बारे में देखा, इनकी केमिकल प्रॉपर्टी में सेम वही कहानी जो मैंने उधर डिस्कस करी थी कि सर ये किस किस का फॉर्मेशन करते हैं, हाइड्राइड का फॉर्मेशन करेंगे, हाइड्राइड का फॉर्मेशन करेंगे। सर ये किसका फॉर्मेशन करेंगे, ऑक्साइड का फॉर्मेशन करेंगे। ये किसका फॉर्मेशन करेंगे सर, ये हेलाइड का फॉर्मेशन करेंगे, हेलाइड का फॉर्मेशन करेंगे। सर इनका सॉल्यूशन इन लिक्विड अमोनिया देख लिया, सॉल्यूशन इन लिक्विड अमोनिया देख लिया सर, यस सर, ये सारी चीजें हमने देख ली, सॉल्यूशन इन लिक्विड अमोनिया, ठीक है, हाइड्राइड, ऑक्साइड। इसके अलावा हमने नाइट्राइड का फॉर्मेशन देखा, नाइट्राइड का फॉर्मेशन देखा, यस सर बिल्कुल नाइट्राइड का फॉर्मेशन देखा इनमें। ये सारी कहानी हम डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं, आप जाके मेरे लेक्चर देखिए, लेक्चर देखिए, लेक्चर में ये सारी कहानी आपको मिल जाएगी। ऑलरेडी डेप्थ में मैं पूरी कहानी को डिटेल में डिस्कस कर चुका हूं। इनके melting point, boiling point, metallic character, सारी फिजिकल, सारी केमिकल, ठीक है, इनके मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट को याद कराने की वो याद होगा, मग सरकार राजा बाबू बेकार, मरा बादशाह, शकीरा का बेली डांस देख के, किसका, शकीरा का बेली डांस देख के, सब कुछ डिटेल में हम डिस्कस कर चुके हैं। तो ये दो क्वेश्चन जो थे हम ऑलरेडी बात कर चुके थे इनके बारे में। चलो अगर इतना है, ठीक है, तो लिख देना ऑलरेडी कंप्लीटेड, ऑलरेडी कंप्लीटेड। जो बच्चा मुझे फॉलो कर रहा है उसे इस कहानी के बारे में डिटेल में पता होगा। अब अगली कहानी है why alkali metals not found in nature, ठीक है, why alkali metals not found in nature. बेटा क्या होता है, alkali metals are very reactive. क्या होती हैं अल्कली मेटल, बहुत ज्यादा रिएक्टिव होती हैं। तो मैं क्वेश्चन है इसका आंसर लिख देता हूं, alkali metals are highly reactive in nature, alkali metals are, alkali metals are highly reactive in nature, so they are not found in free state, so they are not found in free state, In nature, in nature. Alkali metal कैसी होती हैं? हाईली रिएक्टिव होती हैं, इसलिए फ्री स्टेट में नहीं पाई जाती। Why are alkali metals not found in nature? क्योंकि ये कैसी होती हैं? हाईली रिएक्टिव होती हैं। कैसी होती हैं? हाईली रिएक्टिव होती हैं। क्लियर है? क्योंकि ये कैसी होती है? हाईली रिएक्टिव होती हैं। क्या कोई डाउट है? क्या कोई डाउट है? कोई डाउट तो वैसे होना नहीं चाहिए। Why are alkali metals not found in nature? Because they are highly reactive in nature, so they do not found in free state in nature. चलो ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़ाते हैं कहानी को। नोट डाउन करा इस क्वेश्चन को, कर लिया, कर लिया। चलो आगे बढ़ाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which find out the oxidation state of sodium in Na2O2। Find out the oxidation state of sodium in Na2O2। अब आपको क्या लग रहा होगा, समझना, समझना, पहले आपको क्या लग रहा होगा, पहले तो मैं आप लोगों को जो लग रहा होगा वो मैं लिख रहा हूं। सोडियम कितना होता है नहीं पता, एक्स लिखा, ऐसे कितने हैं, दो हैं लिखा। ऑक्सीजन कितना होता है, minus two into two is equal to zero, तो आपको क्या लगा, two x is equal to four, तो एक्स इज इक्वल टू कितना लग रहा होगा आपको, प्लस टू लग रहा होगा। अगर आपको ये लग रहा है तो ये कहानी गलत है। अगर आपको ऐसा लग रहा है, अगर आपको लग रहा है, जो जिंदगी में जो लग रहा है, जो लगता है वैसा होता नहीं है, जिंदगी में जो लगता है वैसा होता नहीं है। एक्चुअल में सोडियम जो होता है ये क्या बनाता है, ये बनाता है पर ऑक्साइड। क्या बनाता है, पर ऑक्साइड बनाता है। और अगर पर ऑक्साइड बनाता है तो O two minus two के फॉर्म में पाया जाता है। किस फॉर्म में पाया जाता है, माइनस टू के फॉर्म में पाया जाता है। अब भी मैंने इस कहानी को बताया, और मैं लेक्चर ऐसा ही फ्रेम करता हूं कि अगर मैं कोई कहानी बता चुका हूं उसका आगे यूज होने वाला है तो मैं पहले ही ऑलरेडी लिख चुका होता हूं, क्योंकि मैं लेक्चर जब पढ़ाता हूं तो एकदम जीरो से उठ के आपको हीरो तक पहुंचाने की कोशिश करता हूं, ये नहीं कि हवा हवा में हम कोई बात करें। ठीक है सर, ऑक्सीडेशन स्टेट सोडियम की देखते हैं Na2O2 में, तो अगर हम इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट देखेंगे तो भैया हमने मान लिया करेक्ट क्या है, फिर करेक्ट, अ, रिलेशन क्या आना चाहिए, करेक्ट रिलेशन क्या आना चाहिए, सोडियम को हमने माना एक्स, ऐसे दो हैं, अब O2 minus two के फॉर्म में है, ये होगा इज इक्वल टू जीरो, तो two x is equal to two, तो x is equal to plus one. और अगर कभी भी एग्जामिनर पूछे तो मैंने अभी मैंने कहा ना, मैं लेक्चर ऐसे फ्रेम करता हूं कि एक एक कॉन्सेप्ट बता देता हूं। अल्कली मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट हमेशा प्लस वन आएगी, चाहे वो सुपर ऑक्साइड दे दे चाहे पर ऑक्साइड दे दे। कई बार क्वेश्चन ये पूछ लिया जाता है कि के ओ टू की ऑक्सीडेशन स्टेट बताओ, पोटेशियम, अ, के ओ टू में पोटेशियम की, आप क्या करते हैं, एक्स प्लस ऑक्सीजन तो माइनस टू होता है, into two is equal to zero, तो x is equal to plus four. वाह वाह, एक ऑप्शन दिखेगा, मम्मी आज तो मैंने तहलका मचा दिया पेपर में, आग लगा दी मम्मी, पेपर फाड़ दिया मैंने। मेरे नन्हे मुन्ने वापस आ, नन्हे मुन्ने बच्चे तेरी मुट्ठी में क्या है, कुछ नहीं। अब क्या होगा अगर इसको x माना, यहां ऑक्सीजन सुपर ऑक्साइड बनाता है, मतलब ये minus one is equal to zero, तो x is equal to plus one. चाहे सुपर ऑक्साइड दे चाहे पर ऑक्साइड दे, ऑक्सीडेशन स्टेट हमेशा कितनी होती है, प्लस वन होती है।
मैंने आपसे एक चीज कही है, मैं यहाँ आपको जो कॉन्सेप्ट बताऊंगा ये सिर्फ ऐसा सोचते हुए नहीं बता रहा हूं कि नहीं भैया ये पूछा हुआ है। मैं आपको बता रहा हूं कि अगर आप यहां आए हैं, इस लेक्चर को देख रहे हैं, तो आपका बेस इतना स्ट्रांग हो जाए उस चैप्टर को पढ़ने के बाद कि प्रैक्टिस होती रहे, आपको रिकॉल होता रहे कि हाँ हमने ये पढ़ा था, ये पढ़ा था, ये पढ़ा था। बस मेरा यही मोटिव है। क्लियर हो गया बेटा? चलो जो नई चीजें आएंगी बोलूंगा इसे नोट डाउन करो। क्लियर है? चलो इसे भी नोट डाउन कर लिया, अगर कर लिया तो आगे बढ़ू, बढ़ जाऊं, सिंपल है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसका आंसर मैंने लिखा हुआ है क्योंकि ये वैल्यूज आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। Explain why is sodium less reactive than potassium. आपका जो सोडियम होता है वो लेस रिएक्टिव होता है पोटेशियम की तुलना में। लॉजिक समझ रहे हैं? एग्जामिनर क्या पूछना चाह रहा है, why is sodium less reactive than potassium. अब मैं यहां पे आपको एक चीज बोल दे रहा हूं, अगर आप नीट और जेई की तैयारी कर रहे हैं तो ये जो स्टेटमेंट लिखा है ना, ये जो स्टेटमेंट लिखा है ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। How many statements are correct, ऐसे क्वेश्चन नीट और जेई में आते हैं, नीट और जेई में आते हैं। ये स्टेटमेंट पूछा जा सकता है कि विच-, अ, कि sodium is less reactive than potassium, तो ये स्टेटमेंट सही है। अब इसके पीछे की वजह समझना, इसके पीछे की वजह समझना क्या लिखा है। अगर आप लिथियम को देखो, मैं एक्सप्लेन करते चल रहा हूं, ये लिथियम है मेरा, ये सोडियम है मेरा, ठीक है, और ये मेरा पोटेशियम है, ठीक है। आप देखिए इसका साइज कैसा है, नीचे जाने पे कैसा हो रहा है, साइज बढ़ रहा है, साइज बढ़ रहा है, तो आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होती जा रही होगी, कम होती जा रही होगी। मैंने कहा ना, जहां भी मैं जाती हूं वहीं चले आते हो, चोरी चोरी मेरे दिल में समाते हो, ये तो बताओ कि तुम मेरे कौन हो, तुम्हारे से कोई और नहीं है, तुमसे इन्वर्सली रिलेटेड है साइज और, अ, आयोनाइजेशन एनर्जी या रेडियस और आयोनाइजेशन एनर्जी। तो द आयोनाइजेशन एनर्जी या एंथैल्पी फर्स्ट, अ, ऑफ पोटेशियम कितनी है, 419 किलोजूल पर मोल। देखो ना, आयोनाइजेशन एनर्जी कम है and is less than that of sodium, जिसकी कितनी है 496 किलोजूल। इसकी देखो आयोनाइजेशन एंथैल्पी कितनी देखने मिल रही है 496, और इसकी कितनी देखने मिल रही है 419 किलोजूल। कितनी देखने मिल रही है 419 किलोजूल पर मोल, ठीक है। मतलब इसमें से इलेक्ट्रॉन आसानी से निकल जाएगा, और इलेक्ट्रॉन आसानी से निकला मतलब रिएक्शन में रेडिली पार्टिसिपेट करेगा। और more precisely the standard electrode potential, पहली वजह हो गई आयोनाइजेशन एनर्जी, दूसरी वजह है स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, ठीक है। पोटेशियम का कितना देखने मिल रहा है आपको माइनस टू पॉइंट नाइन, और सोडियम का कितना देखने मिल रहा है आपको माइनस टू पॉइंट सेवन। पोटेशियम का आपको ज्यादा निगेटिव देखने मिलता है। ई नॉट आर पी की आप अगर बात करो, रिडक्शन पोटेंशियल की अगर आप बात करो, तो भैया आपके पोटेशियम का कितना होता है, ऑफ पोटेशियम कितना होता है, माइनस टू पॉइंट नाइन वोल्ट, याद रखना, बाकी वैल्यू हटा दो। और ई नॉट आर पी ऑफ अगर आप सोडियम की बात करो कितना देखने मिल रहा है, माइनस टू पॉइंट सेवन वोल्ट, ये ज़्यादा निगेटिव है, हेंस इसीलिए मैं कह सकता हूं पोटेशियम कैसा होता है, ज़्यादा रिएक्टिव होता है सोडियम की तुलना में। तो सुनो इस आंसर का कंक्लूजन क्या है, आपसे कोई पूछे सोडियम और पोटेशियम है उनमें कौन ज्यादा रिएक्टिव है, तो आप बोलोगे पोटेशियम ज्यादा रिएक्टिव है। वजह क्या है, पोटेशियम की आयोनाइजेशन एनर्जी कम है, आसानी से इलेक्ट्रॉन देगा और रिएक्शन पार्टिसिपेट करेगा। दूसरी वजह क्या है, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, ठीक है। दूसरी वजह क्या है, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। आप याद करिए अगर इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज देखते हैं जिसमें रिडक्शन पोटेंशियल के बढ़ते हुए ऑर्डर में जमाया जाता है, तो जो लिथियम होता है, लिथियम कितना था, minus three point zero seven volt, ठीक है। पोटेशियम कितना था, ऐसे लिखते हैं इनको, पोटेशियम कितना था बता दीजिए, आ रहा है two minus two point nine और लीक बासुरी काना, इधर आता है कहीं सोडियम और थोड़े बीच में और आते हैं, ये कितना आ रहा है माइनस टू पॉइंट सेवन। आप देख पा रहे हैं नीचे जाते हैं रिएक्टिविटी घटती जाती है, इसकी रिएक्टिविटी ज्यादा, फिर पोटेशियम की, फिर सोडियम की। इसीलिए मैं कह सकता हूं अल्टीमेटली कि भैया potassium is more reactive than sodium. Answer clear हुआ? यस सर क्लियर हो गया, तो इसे नोट डाउन कर लो। This concept is very important. अगर जब आपके स्कूल लेवल की अगर आप बात करें, आपके सब्जेक्टिव पेपर होंगे तो ये क्वेश्चन एज इट इज आप लोगों से पूछा जा सकता है, एज इट इज पूछा जा सकता है, ठीक है, ठीक है। नोट डाउन करा, साइड हो जाऊं, हो जाऊं, चलो अगर साइड हो जाऊं तो नेक्स्ट क्वेश्चन की मैं बात करूंगा आपके लिए, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूंगा आप लोगों के लिए। देखना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अपना, compare the alkali metal and alkaline earth metal. आपको अल्कली मेटल और अल्कलाइन अर्थ मेटल, आपको अल्कली मेटल और अल्कलाइन अर्थ मेटल को कंपेयर करना है, ठीक है। किस बेसिस पे कंपेयर करना है, आपके पास आयोनाइजेशन एनर्जी है, ठीक है। इधर मैं लिख रहा हूं अल्कली मेटल, चलो इधर लिखता हूं, इधर मैं लिख रहा हूं अल्कली मेटल, अल्कली मेटल, और इधर मैं लिख रहा हूं अल्कलाइन अर्थ मेटल। क्या लिख रहा हूं, अल्कलाइन अर्थ मेटल लिख रहा हूं, अल्कलाइन अर्थ मेटल लिख रहा हूं, ठीक है। समझना भाई, मैं कभी कुछ ज्यादा कहता नहीं हूं। सबसे पहली किस बेसिस पे बोल रहा है, आयोनाइजेशन एनर्जी के बेसिस पे बोल रहा है। किस बेसिस पे बोल रहा है, आयोनाइजेशन एनर्जी के बेसिस पे बोल रहा है। चलो अगर मैं आयोनाइजेशन एनर्जी की बात करूं तो अल्कली मेटल की, सुनना मैं अभी कुछ नहीं कह रहा, अल्कली मेटल की रेडियस ज्यादा है और तुम्हारी रेडियस कम है, ठीक है। अगर तुम्हारी रेडियस ज्यादा है मतलब तुम्हारी आयोनाइजेशन एनर्जी कैसी होगी, कम होगी, और तुम्हारी आयोनाइजेशन एनर्जी कैसी होगी, बढ़ जाएगी। कैसी हो जाएगी, बढ़ जाएगी। क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि अगर हम जब लेफ्ट से राइट जाते हैं तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या होता जाता है, बढ़ता जाता है। क्या होता जाता है, बढ़ता जाता है। अब अगर तुम्हारी रेडियस कम है, लॉजिक समझना, रेडियस कम है मतलब तुम्हारे जो इलेक्ट्रॉन है न्यूक्लियस के ज्यादा पास है, न्यूक्लियस के ज्यादा पास है, तो उनको निकालने में लगने वाली एनर्जी भी आपको कैसी लगेगी, ज्यादा लगेगी। यस सर क्लियर हो गया, यस सर क्लियर हो गया। दूसरी बात करते हैं अपन किसके बारे में, क्या कॉन्सेप्ट क्लियर है जो पूछा था उस एग्जामिनर ने, आयोनाइजेशन एनर्जी कंपेयर करो, अल्कली मेटल की कम होती है, अल्कलाइन अर्थ मेटल की कैसी होती है, आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होती है। चलो दूसरे पॉइंट को मैं जस्टिफाई करने की कोशिश करूं, दूसरे पॉइंट को मैं जस्टिफाई करने की कोशिश करूं, Basicity of oxide, basicity of oxide, अच्छा क्वेश्चन है ये, समझना। कोई भी ऑक्साइड होगा उसकी बेसिसिटी को जज करना है आपको, लॉजिक सुनना, कहानी सुनना। कोई भी ऑक्साइड होगा उसकी बेसिसिटी को आप लोगों को जज करना है, तो ऑक्साइड की बेसिसिटी तब देखी जाती है जब उसको पानी में डालो तो वो हाइड्रोक्साइड बनाता है। क्या बनाता है? हाइड्रोक्साइड बनाता है। इसका जो हाइड्रोक्साइड आप देखेंगे, अल्कली मेटल का साइज बढ़ा है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर बढ़ा है, तो इसकी बेसिसिटी जो होती है, अल्कली मेटल की बेसिसिटी जो होती है, बेसिसिटी जो होती है, सुनना, इसका हाइड्रोक्साइड को जब आप देखेंगे तो इसकी बेसिसिटी ज़्यादा होती है, लेकिन अल्कलाइन अर्थ मेटल की बात करोगे तो उसका साइज कम हो गया, इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर कम हो गया, इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर कम हो गया, तो जो MOH बनाएगा, MOH बनाएगा, इतनी आसानी से OH आयन रिलीज नहीं करेगा और इसकी बेसिसिटी कैसी होगी? कम होगी। इसकी बेसिसिटी कैसी होगी? कम होगी। ठीक है सर, दूसरा कॉन्सेप्ट भी अपना क्लियर हो गया कि अल्कली मेटल की बेसिसिटी अगर आपको डिसाइड करना है, अल्कली और अल्कलाइन अर्थ मेटल की बेसिसिटी को, आप इनको पानी में डालो, हाइड्रोक्साइड बनाओ। अल्कली मेटल की आपको पता है कि भैया अल्कली मेटल की आपको क्या पता है कि इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर ज्यादा है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर ज्यादा है तो बेसिसिटी भी ज्यादा होगी, ठीक है, आसानी से दे देगा OH आयन, और इधर इनकी बेसिसिटी कम हो जाएगी। बोलो क्लियर हो गया? क्लियर हो गया। पहले इतना नोट डाउन करो, फिर तीसरे पॉइंट पे आते हैं अपन। चलिए अब अगर दोनों नोट डाउन कर लिए तो तीसरी बात है सॉल्युबिलिटी ऑफ हाइड्रोक्साइड। मजेदार कहानी, solubility of hydroxide, solubility of hydroxide. अब मेरी बात समझना भैया, ठीक है, अगर आप अल्कली मेटल को देखोगे इनका साइज ज्यादा है, क्या है, इनका साइज ज्यादा है, लेकिन अल्कलाइन अर्थ मेटल को देखोगे, किसको देखोगे, अल्कलाइन अर्थ मेटल को देखोगे, अल्कलाइन अर्थ मेटल का साइज कैसा हो गया, कम हो गया। अगर साइज कम हो गया तो लेटाइस एनर्जी जो होती है वो बढ़ गई, लेटाइस एनर्जी बढ़ गई तो हाइड्रोक्साइड का जो OH आयन है, समझ रहे हो, साइज छोटा हुआ, एक बात समझना, इसका साइज छोटा हुआ मेरे बेटा। लेटाइस एनर्जी क्या होती है, लेटाइस एनर्जी जब दो आयन है, कैटायन और एनायन, आपस में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के थ्रू जुड़े जुड़े, ठीक है, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स क्या होता है, Q one Q two upon R square. अगर इनकी रेडियस कम है तो लेटाइस एनर्जी ज्यादा है। दूसरी चीज मैं कहूं कि रेडियस कम है तो इनकी charge density, charge density, charge upon radius, radius कम है तो चार्ज डेंसिटी भी ज्यादा है। आसानी से OH आयन नहीं देंगे, आसानी से OH आयन नहीं देंगे तो इनकी सॉल्युबिलिटी कैसी होगी, इनकी सॉल्युबिलिटी आसानी से OH आयन नहीं दे रहे हैं हाइड्रोक्साइड तो सॉल्युबिलिटी कम, लेकिन इनकी रेडियस ज्यादा है तो इनकी सॉल्युबिलिटी, सॉल्युबिलिटी ऑफ हाइड्रोक्साइड कैसी होगी, ज्यादा होगी। और चाहे इसकी बात करूं चाहे इसकी बात करूं, डाउन द ग्रुप जाओगे, डाउन द ग्रुप जाओगे सॉल्युबिलिटी क्या होती है, इंक्रीज होती है। चाहे इसकी बात करूं डाउन द ग्रुप जाओगे सॉल्युबिलिटी क्या होती है, इंक्रीज होती है। ये कॉन्सेप्ट था, क्लियर हो गया, अगर क्लियर हो गया तो ये सिंपल सी कहानी थी जो मेरी जुबानी थी, आपको समझ आ गई। बढ़ू आगे नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की तरफ, नोट डाउन हो गया है ये, चलो अगर नोट डाउन हो गया तो नेक्स्ट कहानी है मेरी, नेक्स्ट कहानी है मेरी, देखना नेक्स्ट कहानी जो है अपनी, in what way lithium showed similarities to magnesium in their chemical behaviour. किन चीजों के बेसिस पे आप बताओगे कि लिथियम और मैग्नीशियम सिमिलर प्रॉपर्टी शो कर रहे हैं? तो पहली चीज होती है कि सबसे पहली बात है भैया लिथियम, देखना इधर, इधर देखना, ग्रुप वन में आता है लिथियम, ग्रुप वन में आता है, अरे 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 ग्रुप वन में आता है लिथियम। ऐसी तो बहुत सारी प्रॉपर्टी है। ग्रुप टू में कौन आता है? अपना मैग्नीशियम, लिथियम, सोडियम, इधर आ गया बेरिलियम, मैग्नीशियम। अब समझना लिथियम और मैग्नीशियम क्या दिखाते हैं, डायगोनल रिलेशनशिप दिखाते हैं। मैं क्या लिख रहा हूं, lithium and magnesium show diagonal relationship, diagonal relationship क्या शो करते हैं, डायगोनल रिलेशनशिप शो करते हैं। अगर डायगोनल रिलेशनशिप शो कर रहे हैं बिकॉज, बिकॉज उनकी एटॉमिक रेडाई सेम है, एटॉमिक रेडाई कैसी है, सेम है, एटॉमिक रेडाई कैसी है, सेम है। दूसरा, उनकी आयोनाइजेशन एनर्जी भी लगभग सेम है, आयोनाइजेशन एनर्जी भी लगभग सेम है। तीसरी चीज, बोथ फॉर्म हाइड्रेटेड सॉल्ट, दोनों के दोनों क्या बनाते हैं, both form hydrated salt, hydrated salt, hydrated salt, दोनों के दोनों क्या बनाते हैं, हाइड्रेटेड सॉल्ट बनाते हैं। जैसे लिथियम का देखोगे तो L I C L dot two H two O, ठीक है, मैग्नीशियम का देखोगे तो M G C L two dot six H two O, six H two O, दोनों के दोनों हाइड्रेटेड सॉल्ट बनाते हैं। लॉजिक समझते चलना कि lithium and magnesium show similarity to, lithium show similarity to magnesium in its chemical behaviour. किस बेसिस पे? दोनों डायगोनल रिलेशनशिप शो कर रहे हैं, दोनों की एटॉमिक रेडाई सेम है, दोनों की आयोनाइजेशन एनर्जी सेम है, दोनों के दोनों क्या बना रहे हैं, हाइड्रेटेड सॉल्ट बना रहे हैं। अगली कहानी की बात करूं, अगली कहानी की बात करूं, चौथी कहानी की बात करूं तो भैया अगर लिथियम भी कैटायन बनाता है, मैग्नीशियम भी कैटायन बनाता है। अब जब मैं बात करूं दोनों का साइज लगभग छोटा है, अगर साइज छोटा है तो इनकी पोलराइजिंग पावर ज्यादा, पोलराइजिंग पावर ज्यादा तो कोवैलेंट कैरेक्टर ज्यादा। Both are covalent in nature, both are covalent in nature, याद रखना both are covalent in nature, ठीक है, समझते हुए चलो, both are covalent in nature. पांचवी बात करूं, किसकी बात करूं, पांचवी बात करूं, अगर लिथियम केमिकल प्रॉपर्टी की बात करें ना, लिथियम नाइट्राइड बनाता है तो मैग्नीशियम भी नाइट्राइड बनाता है। Lithium both form nitride, both form nitride, दोनों क्या बनाते हैं, नाइट्राइड का फॉर्मेशन करते हैं, नाइट्राइड का फॉर्मेशन करते हैं। लिथियम का नाइट्राइड क्या होता है, L I two, L I three N, क्योंकि नाइट्रोजन पे कितना होता है माइनस चार्ज, एंड मैग्नीशियम का नाइट्राइड क्या होता है, एम जी एन करूं, मैग्नीशियम पे प्लस टू चार्ज है तो इधर टू, इस पे माइनस थ्री चार्ज है तो ये, ठीक है। पहले इतने पॉइंट नोट डाउन करो, हम क्या देखने जा रहे हैं कि ये किन किन प्रॉपर्टीज में सिमिलरिटी शो कर रहे हैं। तो दोनों की एटॉमिक रेडियस सेम, दोनों का आयोनाइजेशन एनर्जी सेम, दोनों के दोनों हाइड्रेटेड सॉल्ट बना रहे हैं, दोनों को दोनों कोवेलेंट नेचर के हैं, दोनों को दोनों क्या बना रहे हैं, नाइट्राइट का फॉर्मेशन कर रहे हैं। पहले ये इतना नोट डाउन करो, फिर इसको मिटाता हूं, फिर कहानी को आगे बढ़ाता हूं। चलिए अगली प्रॉपर्टी देखना, पांच प्रॉपर्टी के बाद छठी प्रॉपर्टी जिसमें सिमिलरिटी शो करते हैं, पूरा नहीं मिटाता हूं, देखना ये मैं यहां लिख रहा हूं प्रॉपर्टी में, अगली छठवीं और सातवीं देखिएगा जी। छठवीं प्रॉपर्टी है अपनी जिसमें सिमिलरिटी शो कर रहे हैं, उसमें से एक प्रॉपर्टी आती है दोनों के दोनों के जो बाइकार्बोनेट होते हैं, bicarbonate of lithium, bicarbonate of lithium and magnesium are solid, are not solid, they are present in, are not solid, not solid, they are present in, they are present in liquid form, they are present in liquid form. वो किस फॉर्म में पाए जाते हैं, लिक्विड फॉर्म में पाए जाते हैं। लिथियम का जो बाइकार्बोनेट होता है उसे क्या कहते हैं, लिथिया वाटर कहते हैं। क्लियर है। चलो सातवीं बात करूं, सातवीं बात करूं भैया एग्जामिनर है, जो पूछे जितना पूछे लिख देना, ठीक है। अगर इनके नाइट्रेट का डीकंपोजिशन करूं, किसका डीकंपोजिशन करूं, decomposition of nitrate, decomposition of nitrate, ठीक है, समझना, मैंने इसके लिथियम नाइट्रेट का डीकंपोजिशन करा, ठीक है, मुझे क्या मिल गया, इसके चार मोल ले लेता हूं, इसके चार मोल ले लेता हूं, मुझे क्या मिला, L I two O plus O two plus O two plus N O two plus N O two, क्या मिल गया मुझे, L I two O plus O two plus N O two. Same ऐसे ही अगर मैंने मैग्नीशियम नाइट्रेट के डीकंपोजिशन, मैग्नीशियम नाइट्रेट का डीकंपोजिशन करा तो मुझे क्या मिल जाएगा, मुझे क्या मिल जाएगा, ठीक है, M G O plus O two plus N O two. N O two कैसी होती है, ब्राउन कलर की गैस होती है, कैसी होती है, बाई ब्राउन कलर की गैस होती है। चलो ठीक है, डीकंपोजिशन ऑफ नाइट्रेट देख लिया। आठवीं बात करूं, आठवीं बात करूं, देखना जी, decomposition of carbonate, decomposition of carbonate, decomposition of carbonate. अगर मैं कार्बोनेट का डीकंपोजिशन करूं, कार्बोनेट का डीकंपोजिशन करूं तो देखना, अगर मैंने लिथियम कार्बोनेट का डीकंपोजिशन कर दिया भैया L I two C O three, तो मुझे क्या मिल जाएगा, L I two O plus C O two, दोनों सी ओ टू देंगे। मैंने मैग्नीशियम कार्बोनेट का डीकंपोजिशन करा भाई, तो मुझे क्या मिल जाएगा, M G O plus C O two. ये कहानी है, सबकी कहानी मैंने एक बार में बता दी कि किन किन केमिकल प्रॉपर्टीज में वो सिमिलरिटी शो कर रहे हैं। एग्जामिनर इससे ज्यादा कुछ भी नहीं पूछेगा, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं पूछेगा। दैट्स वाई हम कहते हैं कि भैया अगर वो डायगोनल रिलेशनशिप दिखा रहा है इधर से, तो भैया प्रॉपर्टी भी सेम शो कर रहा होगा। डायगोनल रिलेशनशिप दिखाने की वजह मैंने आप लोगों को क्लियर कर दी है। बढ़ू आगे, स्क्रीनशॉट मारा, स्क्रीनशॉट मारा आप लोगों ने। चलो अब देखना, देखना कहानी भैया, देखना कहानी, नेक्स्ट कहानी है मेरी। Explain why can alkali metal and alkaline earth metal not be obtained by chemical reduction method. आप बताइए कि इनको केमिकल रिडक्शन मेथड से हम क्यों प्राप्त नहीं कर सकते हैं, केमिकल रिडक्शन मेथड से क्यों प्राप्त नहीं कर सकते। ये क्वेश्चन एज इट इज पूछा जाएगा। दैट्स वाई मैंने बुकिश लैंग्वेज आपके सामने रखी हुई है, मेरी लैंग्वेज आपके सामने रखी हुई है कि explain why can alkali and alkaline earth metal not be obtained by chemical reduction method. बहुत प्यारा क्वेश्चन है, समझना।
Alkali and alkaline earth metal are themselves strong reducing agent. अगर आप अल्कली मेटल की बात करेंगे, अल्कलाइन अर्थ मेटल की बात करेंगे, वो अपने आप में ही स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट होता है, क्योंकि इनका ई नॉट आर पी काफी ज्यादा नेगेटिव होता है ना। स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल की अगर हम बात करें काफी ज्यादा नेगेटिव होता है, तो अच्छे रिड्यूसिंग एजेंट है। And reducing agents better and reducing agent better than them are not available, और उनसे बेटर रिड्यूसिंग एजेंट अवेलेबल नहीं है। Therefore these metals can not be obtained by the chemical reduction of their oxide और क्लोराइड, इसलिए हम इनका केमिकल रिडक्शन नहीं कर सकते। मैंने क्या बोला, अगर आप इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज देखेंगे तो लिथियम पोटे, ली, लीना के, अ, लीक बांसुरी एक जंगल होती है, मैं आपको इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में बताऊंगा, उसमें हाईएस्ट ऊपर के तौर पे कौन पाए जाते हैं, आपके अल्कली और अल्कलाइन अर्थ मेटल पाए जाते हैं। वो खुद ही अच्छे रिड्यूसिंग एजेंट हैं कि उनसे बेटर रिड्यूसिंग एजेंट आपको नहीं मिल सकता, इसीलिए केमिकल रिडक्शन मेथड से हम इन्हें ऑब्टेन नहीं कर सके। तो क्या लिखा है, alkali and alkaline earth metals are themselves strong reducing agent and reducing agent better than them are not available, therefore these metal can not be obtained by chemical reduction of their oxide और क्लोराइड। बोलो क्लियर हो गया, हम इन मेटल को उनके ऑक्साइड और क्लोराइड का रिडक्शन करके, केमिकल रिडक्शन करके प्राप्त नहीं कर सकते, क्योंकि कोई भी बेटर रिड्यूसिंग एजेंट अवेलेबल नहीं है, इनसे अच्छा कोई भी रिड्यूसिंग एजेंट अवेलेबल नहीं है। बढ़ जाएं अगले क्वेश्चन की तरफ, बहुत सारे क्वेश्चन हैं और आज के आज ही खत्म करने हैं, तो इस कहानी को अगला आयाम देता हूं, अगला आयाम देता हूं, देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। Why are potassium and caesium rather than lithium used in photo electric cell? समझना, पोटेशियम और caesium rather than lithium used in photoelectric cell. What is photoelectric cell? ऐसा कोई भी सेल जब फोटोन गिरे और उसमें से इलेक्ट्रॉन निकले तो भैया जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट दिखा रहा हो उसमें हम फोटो, अ, इलेक्ट्रिक सेल में यूज करते हैं। लेकिन लिथियम को जब आप देखेंगे, किसको देखेंगे, लिथियम को जब आप देखेंगे, लिथियम ग्रुप वन में पीरियड नंबर सेकंड में आता है। लिथियम की ionization energy is very high, is very high. अगर इसकी आयोनाइजेशन एनर्जी बहुत ज्यादा हाई है तो removal of electron from it is not easy, removal of electron from lithium is not easy, not easy. That's why, that's why we can't use, that's why we can't use, can't use lithium in photo electric cell. इसीलिए हम लिथियम का यूज फोटो इलेक्ट्रिक सेल में नहीं कर सकते। लेकिन potassium and caesium, potassium and caesium, ठीक है, are having, are having very low ionization energy, are are having very low ionization energy. इनकी आयोनाइजेशन एनर्जी कैसी होती है? काफी कम होती है। और अगर इनकी आयोनाइजेशन एनर्जी कम होती है तो इलेक्ट्रॉन निकालना आसान है। That's why, that's why we used, we use potassium and caesium in photo, photo electric, electric cell. समझ आ गया? हर कहानी कहाँ आके अटक रही है, हर कहानी आके अटक रही है उनकी आयोनाइजेशन एनर्जी से। जब फोटोन गिरेगा और इलेक्ट्रॉन निकल ही नहीं पाएगा लिथियम में से, तो फोटो इलेक्ट्रिक सेल में इसका यूज क्यों करोगे? लेकिन पोटेशियम और सीजियम जिनकी आयोनाइजेशन एनर्जी काफी कम होती है, फोटोन के गिरने से इलेक्ट्रॉन आसानी से निकल जाता है, इसलिए इसका यूज फोटो इलेक्ट्रिक सेल में किया जा सकता है। क्या आसान क्वेश्चन है? क्या बढ़ जाऊं आगे? क्या अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ूं? देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखना। व्हेन एन अल्कली मेटल, जब कोई अल्कली मेटल है डिसॉल्व होती है लिक्विड अमोनिया में, the solution can acquire different colour, solution different colour acquire करता है। Explain the reason for this type of colour change. आपको इस टाइप के कलर चेंज के लिए रीजन बताना है। तो देखना, कोई भी अल्कली मेटल मैंने एम लिया, जब वो लिक्विड अमोनिया में डिसॉल्व होगी, लिक्विड अमोनिया में डिसॉल्व होगी, लिक्विड अमोनिया में डिसॉल्व होगी, समझना, तो क्या बनेगा? सबसे पहले अमोनिएटेड मेटल आयन बनेगा। क्या बनेगा? अमोनिएटेड मेटल आयन बनेगा। लिखने का तरीका है बस ये, अमोनिएटेड मेटल आयन क्या बन गया? अमोनिएटेड मेटल आयन बना, मेटल आयन बना। और क्या बना साथ में? जब ये इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, ये NH3 हुआ, ये Y हुआ और इस पे निगेटिव अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन बना। क्या बना? अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन बना। ये अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन, ठीक है, because of this ammoniated electron, मैं क्या लिख रहा हूं, because of this ammoniated electron, this ammoniated electron, the solution is, the solution is blue in colour. कैसा हो जाता है? ब्लू कलर का हो जाता है, blue colour. Conducting nature, conducting nature का हो जाता है, कंडक्टिंग नेचर का हो जाता है। और कैसा हो जाता है? And paramagnetic nature, and paramagnetic nature, and paramagnetic nature का हो जाता है। But, but if the concentration, but if the concentration, concentration of reactant increases, लेकिन अगर इन्हीं रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन क्या करते जाएं, इंक्रीज करते जाएं, तो ये जो इलेक्ट्रॉन होते हैं ये एक क्लस्टर फॉर्मेशन करने लगते हैं। But if the concentration of reactant increases, ठीक है, तो ये जो इलेक्ट्रॉन जब क्लस्टर फॉर्मेशन करने लगते हैं तो जो ब्लू कलर होता है कैसा होता है? ब्लू कलर होता है, वो किसमें कन्वर्ट होने लगता है? ब्रॉन्ज कलर में। तो but if the concentration of reactant increases, solution become, solution become bronze colour. कैसा हो जाता है सॉल्यूशन? ब्रॉन्ज कलर का हो जाता है। Solution become bronze colour. Para के बदले ये सारे इलेक्ट्रॉन जब क्लस्टर फॉर्म करने लगे, डायामैग्नेटिक नेचर का हो जाता है, solution become bronze colour, diamagnetic and non conducting in nature, non conducting in nature, non conducting in nature. तो अब यहाँ पे इस क्वेश्चन को पढ़ के समराइज करता हूं, मैंने क्या कहा, जब किसी अल्कली मेटल को डिसॉल्व किया जाएगा लिक्विड अमोनिया में, solution can acquire different colour, explain the reason for this type of colour change. ठीक है, तो मैंने पूरा कलर चेंज कर दिया, उसके पीछे की वजह क्या थी, अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन। ये क्वेश्चन नीट में पूछा जा चुका है और जेई में पूछा जा चुका है। किसमें पूछा जा चुका है, जेई में पूछा जा चुका है। और कलर जब धीरे धीरे बदलेगा उसका मतलब क्या है, जब अगर आप कंसंट्रेशन बढ़ाते जा रहे हैं, क्या बढ़ाते जा रहे हैं, कंसंट्रेशन बढ़ाते जा रहे हैं, क्या फॉर्मेशन होने लगा, क्लस्टर फॉर्मेशन होने लगा। बोलो क्लियर हो गया क्वेश्चन, आसान है, हर चीज आपके सामने रख रहा हूं, बताते चल रहा हूं कि अगर आप भैया कंपटीशन की तैयारी करोगे उसमें से कैसा पूछा जाएगा। और मैं हमेशा कहता हूं बेटा inorganic chemistry आपकी कहां से पूछी जाती है, हमेशा NCERT बेस्ड पूछी जाती, वो कहीं से भी उठा सकता है। एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है, क्या एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है। आपको बस हमेशा ये चीज याद रखना है कि किस वे में और किस तरीके से अनुराग सर आपको प्रोसीड करवा रहे हैं, बस ये चीज दिमाग में बैठा लीजिए, बस ये चीज दिमाग में बैठा लीजिए। बढ़ जाएं आगे, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Beryllium and magnesium do not give colour to the flame. ठीक है, ग्रुप टू की बात करूं मैं, किसकी बात करूं, in group two, in group two, in group two, group two में कौन कौन आते हैं जल्दी बताइए। बे, मग, के, सर, बा, रात, ये आते हैं। लेकिन अगर मैं बेरिलियम को देखूं तो बेरिलियम का साइज थोड़ा छोटा, मैग्नीशियम का साइज थोड़ा बड़ा, लेकिन इनका साइज तो बहुत बड़ा है, इनका साइज तो और बढ़ता जाएगा, नीचे जाने पर साइज बढ़ता जाएगा क्योंकि नंबर ऑफ शेल बढ़ते जाएँगे। अब मैं क्या लिख रहा हूं, अगर साइज छोटा है, समझना, beryllium and magnesium are having, are having smaller size, smaller size, इनका साइज कैसा होता है, छोटा होता है। अगर साइज छोटा है इनका, आर हैविंग स्मॉलर साइज, तो and they are having high ionization energy, क्योंकि साइज और आयोनाइजेशन एनर्जी एक दूसरे से इनवर्स रिलेशन शो करते हैं। तो beryllium and magnesium are having smaller size and they have, they have high, high ionization energy, ionization energy. और अगर इनकी आयोनाइजेशन एनर्जी ही ज़्यादा है तो जिस इलेक्ट्रॉन की वजह से ये इलेक्ट्रॉन के एक्साइटेशन की वजह से ये फ्लेम को कलर देते थे, जब वो इलेक्ट्रॉन ही नहीं निकल पा रहे हैं, आयोनाइजेशन एनर्जी का मतलब क्या है, जब आप एटम में से एक इलेक्ट्रॉन निकाल सकें, जब इलेक्ट्रॉन ही नहीं निकल पा रहे हैं तो फ्लेम कलरेशन कहाँ से शो करेंगे। तो यही तो पूछा गया है कि बेरिलियम और magnesium do not give colour to the flame whereas other alkaline earth metal do so, why? तो beryllium and magnesium are having smaller size and they have high ionization energy. इस पॉइंट को अंडरलाइन कर दो, they are having high ionization energy, that's why, that's why, that's why they do not give, colour to the flame, colour to the flame, colour to the flame. लेकिन दूसरे alkali metal, alkaline earth metal की बात करो, कैल्शियम कैसा कलर देता है? Crimson red, oh sorry, calcium देता है ब्रिक रेड कलर। कैसा देता है? ब्रिक रेड कलर देता है। स्ट्रोंशियम कैसा देता है? क्रिम्सन रेड कलर देता है, क्रिम्सन रेड कलर देता है, ठीक है। हम बेरियम की बात करें, एप्पल ग्रीन कलर देता है, एप्पल ग्रीन कलर देता है। हम इसकी बात नहीं करते क्योंकि तुम रेडियो एक्टिव हो। क्यों? क्योंकि because they are having, because they are having low ionization energy, low ionization energy. क्योंकि ग्रुप में जैसे जैसे नीचे जाते हैं, अगर साइज बढ़ रहा है, नीचे जाने पे क्या बढ़ रहा है? साइज बढ़ रहा है, तो आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होती जाएगी? कम होती जाएगी। दिस इज द सिंपल सा कॉन्सेप्ट जो मैंने आपके सामने रख दिया। दिस इज द सिंपल सा कॉन्सेप्ट। नीचे जाएंगे, रेडियस बढ़ेगी तो आयोनाइजेशन एनर्जी कैसी होती जाएगी? कम होती जाएगी। बोलो क्लियर हो गया? बोलो क्लियर हो गया? बढ़ जाएं आगे। Beryllium magnesium do not give colour to the flame, कहानी मैंने बता दी ये किस वजह से थी, कहानी मैंने बता दी कि बेरिलियम और मैग्नीशियम नहीं दे रहे हैं, इसकी कहानी क्या है, ये तीनों दे रहे हैं, इसकी कहानी क्या है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखना, नेक्स्ट क्वेश्चन देखना। Discuss the various reaction that occur in the Solvay process. Solvay process क्या होती है तो समझना, Solvay process, Solvay process is used to prepare, prepare washing soda. Washing soda क्या होता है? Washing soda Na two C O three dot ten H two O. कैसे बनाते हैं वॉशिंग सोडा, कैसे बनाते हैं वॉशिंग सोडा समझना। सबसे पहले आपने अमोनिया लिया, इस पे सी ओ टू पास करी और एच टू ओ पास करा, तो ये बन जाता है सबसे पहले आपका अमोनियम कार्बोनेट। क्या बन जाता है? Ammonium carbonate. अब किसी कार्बोनेट पे वापस अगर आप सी ओ टू और एच टू ओ पास करते हैं, वापस सी ओ टू और एच टू ओ पास करते हैं, तो ये आपका क्या बन जाता है? अमोनियम बाइकार्बोनेट। क्या बन गया? अमोनियम बाइकार्बोनेट बन गया। अब हम क्या करेंगे, इस अमोनियम बाइकार्बोनेट पे, अमोनियम बाइकार्बोनेट पे वापस क्या पास कर देंगे, क्या डाल देंगे? NaCl डाल देंगे। लॉजिक समझना, मैंने अलग से क्या डाला है, अब NaCl डाल दिया है। क्या डाल दिया? NaCl डाल दिया है। अब अगर मैंने NaCl डाल दिया है तो क्या होगा समझिएगा जी, ये जो Na है ये HCO3 को पकड़ेगा और सोडियम बाइकार्बोनेट बन जाएगा। क्या बन जाएगा? सोडियम बाइकार्बोनेट बन जाएगा। और क्या निकल जाएगा आपका, ये देखो ये पॉजिटिव अमोनियम और क्लोराइड, क्या निकल गया आपका? अमोनियम क्लोराइड निकल गया। क्या निकल गया? अमोनियम क्लोराइड निकल गया। अब अमोनियम जो बाइकार्बोनेट होता है, क्या होता है? अमोनियम बाइकार्बोनेट होता है, वो लेस सॉल्यूबल होता है। कैसा होता है? लेस सॉल्यूबल होता है। तो जैसे भैया हम चाय जो होती है, चाय जो होती है, जब चाय बनाते हैं तो भैया चाय पत्ती जो होती है उसको छान के निकाल देते हैं।
वैसे ही अगर ये लेस सॉल्यूबल है तो इसको छान के निकाल सकते हैं। यस, अगर हमने इसको छान के निकाल लिया, छान के निकाल लिया सोडियम बाइकार्बोनेट को और इसको गर्म करा, इसको गर्म करा तो बाइकार्बोनेट जब भी बनता है तो CO2 और H2O लगती है और कार्बोनेट लगता है, तो ये किसमें टूटेगा, Na2CO3 में टूटेगा। किसमें टूटेगा, Na2CO3 में टूटेगा और क्या बन जाएगा, CO2 बन जाएगा और क्या बन जाएगा, H2O बन जाएगा। तो आप देख सकते हैं आपने Na2CO3 बना ली। अब ये जो Na2CO3 होता है भैया, ये 10 वाटर के मॉलिक्यूल के डेका हाइड्रेटेड होता है और आपका वॉशिंग सोडा मिल जाएगा। ये डिफरेंट प्रोसेस थी जो आपकी जरूरी होती है किसको बनाने में, किसको बनाने में, डिफरेंट प्रोसेस थी जो जरूरी होती है आपके वॉशिंग सोडा को बनाने में। तो ये लिखा है discuss the various reaction that occur in the Solvay process. आ जाइए, सिंपल है कहानी, सिंपल है या नहीं कहानी? अगर सिंपल है तो आगे बढ़ूं। मैंने सारी रिएक्शन बता दी जो कि सॉल्वे प्रोसेस में सोडियम कार्बोनेट को बनाने में यूज होती थी, सोडियम कार्बोनेट को बनाने में यूज होती थी। बढ़ाऊं आगे कहानी को, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला है potassium carbonate can not be prepared by Solvay process, why? जैसे in Solvay process, in Solvay process, in Solvay process, in Solvay process आपने Na2CO3 बना सकते हैं। Na2CO3 sodium carbonate can be form, can be form but not, but not potassium carbonate, but not K2CO3, because समझना, बिकॉज समझना, अगर आपने अमोनिया लिया, समझना क्या चल रहा है, अमोनिया लिया, इस पे CO2 पास करी, इस पे H2O पास करे, आपको पता है क्या बनेगा, अमोनियम कार्बोनेट बनेगा। क्या बनेगा, अमोनियम कार्बोनेट बनेगा। यस सर बन गया। अब अगर अमोनियम कार्बोनेट बन गया, अमोनियम कार्बोनेट बन गया, वापस इस पे CO2 और H2O पास करी तो अपना क्या बन जाएगा, अमोनियम बाइकार्बोनेट बन जाएगा, अमोनियम बाइकार्बोनेट बन जाएगा। यस सर बन गया। अब इस अमोनियम बाइकार्बोनेट में, अमोनियम बाइकार्बोनेट में, अमोनियम बाइकार्बोनेट में हम NaCl डालते थे, इसको बनाने के लिए KCl डालेंगे, KCl डालेंगे। अगर ये डाला तो अपना क्या बन गया, ये NH4 और Cl, NH4Cl बाहर निकला, NH4Cl बाहर निकला, और क्या बाहर निकला, KHCO3 बाहर निकला। क्या निकला, KHCO3 बाहर निकला। बस यहीं पर कहानी आके अटक गई। जब हम NaHCO3 देख रहे थे, पोटेशियम बाइकार्बो, सोडियम बाइकार्बोनेट वो लेस सॉल्यूबल था तो उसको छान के निकाल सक रहे थे, लेकिन पोटेशियम बाइकार्बोनेट, मैं यहां लिख रहा हूं पोटेशियम बाइकार्बोनेट, द सॉल्युबिलिटी लिखता हूं, the solubility of potassium bicarbonate is very high, very high, so, so we can not separate it, we can not separate it, तो हम इसे सेपरेट नहीं कर सकते। दैट्स वाई, दैट्स वाई, इसीलिए दैट्स वाई आपका K2CO3 can't be form, K2CO3 can't be form, can't be form, बाय सॉल्वे प्रोसेस। बोलो क्लियर हो गया? अभी तक कहानी क्या चल रही थी कि भैया अपना जो सोडियम बाइकार्बोनेट था उसको छान के आप बाहर निकाल सकते थे, लेकिन जो पोटेशियम बाइकार्बोनेट है वो कैसा है? Very high soluble, very high solubility, बहुत ज्यादा हाई है। बस इस वर्ड को अंडरलाइन कर लो, the solubility of potassium bicarbonate is very high. और जब बहुत ज्यादा हाई है तो इसको डिसोसिएट करके आप कार्बोनेट का फॉर्मेशन नहीं कर सकते हैं। बहुत सिंपल कहानी है और सिंपलेस्ट तरीके से मैं कह रहा हूं, और मैं हमेशा कहता हूं, कौन कहता है, कौन कहता है इनऑर्गेनिक याद नहीं होती, एक बार अनुराग सर से पढ़ के तो देखिए। बोला ना, जो शब्द है उसी पे मैं काम कर रहा हूं। बढ़ाऊं अगले क्वेश्चन की तरफ कहानी। नोट डाउन करा, नोट डाउन करा, चलो अगर नोट डाउन करा तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन बच्चों, ठीक है। चलो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखना मेरा। नेक्स्ट है why is Li2CO3, आपका Li2CO3 decomposes at a lower temperature, lower temperature पे डीकम्पोज हो जाता है, लेकिन सोडियम बाइकार्बोनेट की बात करो इसको तोड़ने के लिए हायर टेम्परेचर लगता है। पहले तो ये जो, अ, क्वेश्चन लिखा हुआ है इसको भी लैंग्वेज की जरूरत थी, बहुत ज्यादा मैंने लिख दिया है। क्वेश्चन समझना, आपका लिथियम और सोडियम, सोडियम एक ही ग्रुप पे आते हैं, एक ही ग्रुप में आते हैं, लेकिन लिथियम कार्बोनेट को ब्रेक करने के लिए, ब्रेक करने के लिए आपको कैसा चाहिए? देखो why lithium carbonate decomposes at lower temperature, इसको कैसा चाहिए? लो टेम्परेचर चाहिए। कैसा चाहिए? लो टेम्परेचर चाहिए। लेकिन वहीं आप अगर किस पे जाओगे, सोडियम कार्बोनेट को तो तोड़ोगे तो इसको ब्रेक करने के लिए आपको क्या चाहिए? हाई टेम्परेचर चाहिए। ऐसा क्यों, जबकि दोनों सेम ग्रुप में आ रहे हैं? तो समझिएगा Li2CO3 जो होता है is a salt of weak acid CO2, uh, uh, and weak base LiOH। जो Li2CO3 जो है वो किसका सॉल्ट है? Is a salt of weak acid CO2 and weak base LiOH। क्योंकि आपको पता है नीचे जाने पे हाइड्रोक्साइड की बेसिसिटी क्या होती जाती है, बढ़ती जाती है। Since the weak base can not attract, attract CO2 strongly, इसीलिए जो वीक बेस होता है ज्यादा स्ट्रांगली CO2 को अट्रैक्ट नहीं कर सकता, इसलिए Li2CO3 decomposes at low temperature। समझना, अब मैं अपने तरीके से बताता हूं। Li2CO3 जो बना है वो किस किस से बना है भैया? CO2 जो कि वीक एसिड है और आपका LiOH जो कि वीक बेस है, ये वीक एसिड और ये वीक बेस से मिलकर बना है। तो जो CO2 है, ये जो वीक बेस है CO2 को इतने स्ट्रांगली अट्रैक्ट नहीं करेगा तो नहीं करेगा तो किसमें टूट जाएँगे, ये वापस टूट जाएँगे, ये टूट जाएँगे। लेकिन अगर ऑन अदर हैंड जो NaOH है वो मच स्ट्रॉन्गर बेस है, NaOH कैसा है, मच स्ट्रॉन्गर बेस है then LiOH and hence can attract CO2, ये CO2 को स्ट्रांगली अट्रैक्ट कर सकता है। देयरफॉर Na2CO3 को जब आप ब्रेक करोगे तो ये आ, क्या कर रहा है? Na2CO3 को जब आप ब्रेक करेंगे तो ये इतने आसानी से ब्रेक नहीं होगा, is much more stable than Li2CO3 and hence decomposes at much higher temperature. Logic समझ आया? Li2CO3 किसका सॉल्ट है? वीक एसिड और वीक बेस का, समझ रहे हो? तो जो वीक बेस है CO2 को इतने स्ट्रांगली अट्रैक्ट नहीं करेगा, लेकिन वहीं आप बात करेंगे Na2CO3, तो Na2CO3 की बात करेंगे किससे बन रहा है? NaOH और CO2 से, ठीक है। तो अगर NaOH स्ट्रॉन्ग बेस है तो ये स्ट्रांगली अट्रैक्ट करेगा किसको? किसको? CO2 को, और इसको तोड़ना के लिए आपको हायर टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट होगी। किसकी रिक्वायरमेंट होगी? हायर टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट होगी। प्लीज नोट डाउन कर लो, ये लैंग्वेज काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ठीक है, क्या कोई दिक्कत, क्या कोई परेशानी? बढ़ू आगे, चलो ध्यान देना, ध्यान देना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना, कंपेयर द सॉल्युबिलिटी। आपको कंपेयर करना है सॉल्युबिलिटी को एंड थर्मल स्टेबिलिटी को। किसको कंपेयर करना है? सॉल्युबिलिटी को और थर्मल स्टेबिलिटी को of the following compound of alkali metal with those of the alkaline earth metal. इसके पीछे मैंने काफी डेप्थ थ्योरी थी, उसको मैंने लैंग्वेज के फॉर्म में दिया है। लॉजिक सुनना क्या है, आपको सॉल्युबिलिटी को और थर्मल स्टेबिलिटी को कंपेयर करना है किसकी? अल्कली मेटल के नाइट्रेट की, कार्बोनेट के और सल्फेट की, ठीक है, और अल्कलाइन अर्थ मेटल के नाइट्रेट की, कार्बोनेट की और सल्फेट की। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं जो पहला दिया हुआ है सॉल्युबिलिटी के बारे में। किसके बारे में बात करते हैं? सॉल्युबिलिटी के बारे में बात करते हैं। तो समझना, सॉल्युबिलिटी की बात करोगे नाइट्रेट के, कार्बोनेट की और, अ, सल्फेट की, किसके? अल्कली मेटल के, किसके? अल्कली मेटल के, ठीक है। तो ये सारे के सारे सॉल्युबल होते हैं पानी में। क्या होते हैं? सारे के सारे सॉल्युबल होते हैं पानी में। क्या थंब रूल आया अपना? सर, सर थंब रूल ये आ रहा है कि हम सॉल्युबिलिटी के बारे में बात कर रहे हैं किसकी? पहले तो ग्रुप वन के अल्कली मेटल की, अल्कली मेटल के, अल्कली मेटल के किसके? अल्कली मेटल के नाइट्रेट की, नाइट्रेट की सॉल्युबिलिटी, कार्बोनेट की सॉल्युबिलिटी, कार्बोनेट की सॉल्युबिलिटी और अपना क्या है? सल्फेट की सॉल्युबिलिटी, सल्फेट की सॉल्युबिलिटी, सल्फेट की सॉल्युबिलिटी। ये सारे के सारे सॉल्युबल हैं पानी में, सारे के सारे क्या है? सॉल्युबल हैं पानी में। मजेदार बात, और सॉल्युबिलिटी इंक्रीज होती है ग्रुप में नीचे जाने पे, थंब रूल याद कर लीजिए। और इनकी सॉल्युबिलिटी क्या होती जाएगी? सॉल्युबिलिटी बढ़ती जाएगी as we go down the group, ठीक है। इनकी सॉल्युबिलिटी क्या होती जाएगी? बढ़ती जाएगी as we go down the group, ठीक है। ऐसा क्यों हो रहा है? जो लिथियम है, सोडियम है, पोटेशियम है, रुबिडियम है, सीजियम है और फ्रांशियम, लिथियम का साइज छोटा है तो उसकी लेटाइस एनर्जी ज्यादा है। लेटाइस एनर्जी क्या होती है? Q one Q two upon R square या चार्ज अपॉन रेडियस। रेडियस छोटी है तो लेटाइस एनर्जी ज्यादा है, लेकिन जैसे जैसे डाउन द ग्रुप जाते जाओगे लेटाइस एनर्जी जो कि कैटायन और एनायन को होल्ड करके रखती है, नीचे जाने पे डिक्रीज हो रही है मोर रैपिडली, मोर रैपिडली, और नीचे जाने पे तो साइज भी बढ़ रहा है, तो हाइड्रेशन एंथैल्पी भी क्या होती जा रही है? घटती जा रही है।
लेकिन लेटाइस एनर्जी का घटना बहुत तेजी से हो रहा है किसकी तुलना में, हाइड्रेशन एनर्जी की तुलना में। इसीलिए हम कहते हैं कि सॉल्युबिलिटी नीचे जाने पे क्या होती जाती है, बढ़ती जाती है। तो क्या थंब रूल आया इसके बाद, सॉल्युबिलिटी अल्कली मेटल की नाइट्रेट, कार्बोनेट और सल्फेट की down the group increases, down the group increases, बहुत इंपॉर्टेंट कहानी है, डाउन द ग्रुप इंक्रीजेस बहुत इंपॉर्टेंट कहानी है। लेकिन वही मैं बात करूं अल्कलाइन अर्थ मेटल की, किसकी बात करूं, अल्कलाइन अर्थ मेटल की। तो क्या है अल्कलाइन अर्थ मेटल में, nitrate of alkaline earth metal are soluble in water, समझना अल्कलाइन अर्थ मेटल के नाइट्रेट तो सॉल्यूबल है पानी में, बिल्कुल सही है कि अल्कलाइन अर्थ मेटल है उसके जो नाइट्रेट है सॉल्यूबल है पानी में, ये तो इसके नाइट्रेट भी थे सॉल्यूबल पानी में, कौन सी नई बात हो गई। Their solubility however decrease down the group because their hydration energies decrease more rapidly than the lattice energy. वहां पे लैटाइस एनर्जी का घटना मोर रैपिडली हो रहा था और यहाँ लैटाइस एनर्जी का, हाइड्रेशन एनर्जी का घटना because of the, because their hydration energy decrease more rapidly, यहाँ hydration energy more rapidly decrease हो रही है। कौन मोर रैपिडली डिक्रीज हो रहा है, हाइड्रेशन एनर्जी, किसकी तुलना में, लैटाइस एनर्जी की तुलना में। लॉजिक समझ आया। और अगर हाइड्रेशन एनर्जी मोर रैपिडली घट रही है तो बेटा सॉल्युबिलिटी तभी बढ़ती है अगर हाइड्रेशन एनर्जी, सुनना, सॉल्युबिलिटी तभी होती है अगर हाइड्रेशन एनर्जी ज़्यादा हो लेटाइस एनर्जी की तुलना में। इसको अपने शब्दों में बताता हूं, इसको अपने शब्दों में बताता हूं। कोई भी कंपाउंड, सुनना, एनी कंपाउंड, एनी कंपाउंड, कोई भी कंपाउंड अगर, ठीक है, मेरा क्या बोल रहा हूं मैं, कोई भी कंपाउंड, ठीक है, अगर क्या है, इफ सॉल्यूबल, अगर सॉल्यूबल है, ठीक है, अगर कोई भी कंपाउंड, आयनिक कंपाउंड, ये कैटायन है, ये एनायन है, ये सॉल्यूबल है, इनके बीच में कौन सा फोर्स लग रहा है, इनके बीच में कौन सा फोर्स लग रहा है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स या लेटाइस एनर्जी, ठीक है। अगर कोई भी कंपाउंड सॉल्यूबल है तो इस लेटाइस एनर्जी को तो पहले तोड़ना होगा, तोड़ना होगा, और लेटाइस एनर्जी कम होनी चाहिए और हाइड्रेशन एनर्जी ज्यादा होनी चाहिए, तभी कंपाउंड सॉल्यूबल होगा, तभी कंपाउंड सॉल्यूबल होगा। यही वजह थी कि ग्रुप वन के नाइट्रेट की बात कर रहे थे, कार्बोनेट की बात कर रहे थे, सल्फेट की बात कर रहे थे, तो नीचे जैसे जैसे जा रहे थे हाइड्रेशन एनर्जी ज़्यादा थी किसकी तुलना में, लेटाइस एनर्जी की तुलना में, तो भैया आपकी सॉल्युबिलिटी बढ़ रही थी। लेकिन ग्रुप टू में क्या हुआ कि भैया आपकी लेटाइस एनर्जी का बढ़ना ज़्यादा हो गया, हाइड्रेशन एनर्जी का, ओ लेटाइस एनर्जी का, लेटाइस एनर्जी की तुलना में, हाँ, सॉरी, हाइड्रेशन एनर्जी की तुलना में लेटाइस एनर्जी कैसी हो गई है, ज़्यादा हो गई है, इसीलिए नीचे जाने पे उनमें सॉल्युबिलिटी ऑफ नाइट्रेट घटती जा रही है। पढ़ो एक बार क्या लिखा है, अल्कलाइन अर्थ मेटल के नाइट्रेट जो होते हैं नीचे सॉल्युबल तो होते हैं पानी में, लेकिन सॉल्युबिलिटी डिक्रीज होती है डाउन द ग्रुप, क्योंकि हाइड्रेशन एनर्जी का जो घटना है मोर रैपिडली है किसकी तुलना में, लेटाइस एनर्जी की तुलना में। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। तो क्या थंब रूल आया, सर नीचे जैसे जैसे जा रहे हैं, अल्कली मेटल की बात करें, इसके नाइट्रेट, कार्बोनेट और सल्फेट की सॉल्युबिलिटी बढ़ रही है, लेकिन अगर मैं अल्कलाइन अर्थ मेटल की बात करूं तो उनके कार्बोनेट, उनके नाइट्रेट की सॉल्युबिलिटी क्या होती जा रही है, घटती जा रही है। ठीक है सर, अभी तो नाइट्रेट की बात हुई, किसकी बात हो गई, नाइट्रेट की बात हो गई सॉल्युबिलिटी के। ठीक है, बढ़ूं आगे। चलिए अब अगर मैं बात करूं कार्बोनेट और सल्फेट की सॉल्युबिलिटी के बारे में, किसके, अल्कलाइन अर्थ मेटल में, तो मैं ये कहूंगा जो कार्बोनेट और सल्फेट होते हैं, समझना, जो कार्बोनेट और सल्फेट होते हैं, समझना जी, जो कार्बोनेट और सल्फेट होते हैं, ये जो एनायन है, इनका साइज बहुत ज्यादा होता है। कैसा होता है, इनका साइज बहुत ज्यादा होता है कैटायन की तुलना में। किसकी तुलना में, कैटायन की तुलना में। Therefore within a particular group lattice energy remain almost constant. तो जैसे जैसे आप ग्रुप में नीचे जाते जाएँगे लेटाइस एनर्जी तो कांस्टेंट हो गई। अब दो चीजें सॉल्युबिलिटी को अफेक्ट करती हैं, एक होती है लेटाइस एनर्जी एंड एक होती है हाइड्रेशन एनर्जी। अब ये तो ऑलमोस्ट कांस्टेंट हो गई है। Since the hydration enthalpy decrease down the group, और हाइड्रेशन एनर्जी नीचे जाने पे कम होती जा रही है भैया, लेटाइस एनर्जी कांस्टेंट हो गई और तुम धीरे धीरे नीचे जाने पे घटती जा रही हो, तो क्या होता जाएगा, solubility of alkaline earth metal carbonate and sulphate क्या होते जाएँगे, डिक्रीज होते जाएँगे। क्योंकि अगर हाइड्रेशन एनर्जी घटी मतलब लेटाइस एनर्जी कांस्टेंट हो गई और हाइड्रेशन एनर्जी घटती जा रही है, मतलब आप देख पा रहे हैं अगर हाइड्रेशन एनर्जी ज्यादा होती है लेटाइस एनर्जी से तो सॉल्युबिलिटी बढ़ती है, लेकिन अगर हाइड्रेशन एनर्जी घटती जा रही है, घटती जा रही है तो सॉल्युबिलिटी क्या होती जाएगी, घटती जाएगी। क्लियर हो गया, क्लियर हो गया। चलिए इसे नोट डाउन करिए। मतलब आपको क्या समझ आया, मतलब आपको क्या समझ आया, अगर इसका मैं कंक्लूजन लिखूं तो अपने पास क्या क्लियर होता है। अल्कली मेटल की बात करें, लॉजिक सुनना पहले तो देख, क्वेश्चन कहां से शुरू हुआ है, क्वेश्चन एक बार फिर से देखना, मैं इसको फिर से रिवीजन करवाऊं कि कम आपको सॉल्युबिलिटी के बारे में कंपैरिजन करना था। अभी सॉल्युबिलिटी किसकी, नाइट्रेट की, कार्बोनेट की और सल्फेट की, ठीक है, किसके केस में, अल्कली मेटल के केस में और अल्कलाइन अर्थ मेटल के केस में। तो मैं क्या बोल रहा हूं देखना जी, इसको in a nutshell, in a nutshell, in a nutshell अगर मैं ये कहूं, ठीक है सुनना, इन अ नटशेल अगर मैं ये कहूं कि the solubility of, the solubility of, ultimately आपको लास्ट में ये लिखना, the solubility of nitrate, carbonate and sulphate of alkaline earth metal, alkaline earth metal, earth metal increase down the group, क्या होती जाएगी, इंक्रीज होती जाएगी डाउन द ग्रुप। बट मैं यहां लिखूं but the solubility of, but the solubility of, solubility of nitrate, carbonate and sulphate of alkaline earth metal, alkaline earth metal, alkaline earth metal increase और decrease down the group, down the group. इतनी सारी कहानी जो लिखी थी उसके पीछे के कॉन्सेप्ट समझाने के लिए लिखी थी, लेकिन ये जो कॉन्सेप्ट है अल्टीमेटली आपको याद ये करना है, ये नीट और जेई के हिसाब से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, नीट और जेई के हिसाब से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। अगर आप नाइट्रेट, कार्बोनेट और सल्फेट की सॉल्युबिलिटी की बात करेंगे अल्कली मेटल की तुलना में, तो नीचे जाने पे क्या होती है, इंक्रीज होती है। किसमें, अल्कली मेटल के केस में। ओ सॉरी, यहाँ पे मैंने क्या लिख दिया, alkaline earth metal, alkali earth metal नहीं, अल्कली मेटल के केस में। और सॉल्युबिलिटी की बात करें नाइट्रेट, कार्बोनेट और सल्फेट की अल्कलाइन अर्थ मेटल के केस में, अल्कलाइन अर्थ मेटल के केस में क्या होती जाती है, डिक्रीज होती जाती है। इसे नोट डाउन कर लो, इतना डेप्थ में पढ़ना है तो ठीक है, लेकिन जिसको इतना शॉर्ट में लिखना है वो इतने शॉर्ट में भी इस कहानी को कर सकता है। बोलो क्लियर है, बोलो क्लियर है। देखो भाई इतनी बड़ी बड़ी लैंग्वेज थी, अगर मैं समझाता तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता, इसलिए मैंने लैंग्वेज के फॉर्म में दे दिया और आपको इन अ नटशेल अपनी लैंग्वेज में ये कहानी लिखा दी। चलो ठीक है, बढ़ाता हूं कहानी को आगे, बढ़ाता हूं कहानी को आगे, देखना। अब मैं बात करता हूं सॉल्युबिलिटी हो गया, अब मैं बात करता हूं थर्मल स्टेबिलिटी के बारे में। किसके बारे में बात करता हूं? थर्मल स्टेबिलिटी के बारे में। तो आप देखेंगे कि थर्मल स्टेबिलिटी जब भी देखेंगे किसकी, नाइट्रेट की, कार्बोनेट की और सल्फेट की, तो चाहे अल्कली मेटल के, अ, अ, आपके नाइट्रेट हो, चाहे अल्कलाइन अर्थ मेटल के नाइट्रेट हो, ये थर्मली डीकंपोज होने पे टूट जाते हैं। तो मैं क्या बोल रहा हूं, nitrate of both alkali and alkaline earth metal decomposes on heating. चलो रे भैया, चलो बढ़िया है। ऑल अल्कलाइन अर्थ मेटल, सुनना ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, all alkaline earth metal nitrate, कोई भी अल्कलाइन अर्थ मेटल के नाइट्रेट होंगे वो डीकंपोज होंगे मेटल ऑक्साइड में NO2 और O2 में। ये किसके लिए बोल रहा हूं मैं? अल्कलाइन अर्थ मेटल के लिए। बोलो क्या बोल रहा हूं? अल्कलाइन अर्थ मेटल के जो नाइट्रेट होंगे, अल्कलाइन अर्थ मेटल के जो नाइट्रेट होंगे वो क्या क्या देते हैं? मेटल का ऑक्साइड देते हैं, मेटल का ऑक्साइड देते हैं, NO2 देते हैं जो कि ब्राउन कलर की गैस होती है, O2 देते हैं, ठीक है। लेकिन देख लिया आपने मेटल नाइट्रेट क्या दे रहा है, मेटल ऑक्साइड दे रहे हैं, NO2 दे रहे हैं, O2 दे रहे हैं, ठीक है। लेकिन the nitrate of sodium, potassium and rubidium and caesium decomposes to form metal oxide and O2। लेकिन आप अल्कली मेटल की बात करेंगे, एक्सेप्ट लिथियम, लिथियम को भी मैं छोड़ दे रहा हूं, अगर आप अल्कली मेटल की बात करेंगे तो अल्कली मेटल सिर्फ क्या देता है, MnO2 देता है और क्या देता है, O2 देता है। क्या देता है? नाइट्राइड देता है और क्या देता है, O2 देता है, ठीक है। लेकिन लिथियम जो होता है, जो लिथियम होता है वो सेम बिहेवियर शो करता है किसके जैसे, अल्कलाइन अर्थ मेटल जैसे, क्योंकि लिथियम किसके साथ डायगोनल रिलेशनशिप को शो करता है, मैग्नीशियम के साथ। However due to the diagonal relationship between lithium and magnesium, lithium और मैग्नीशियम के डायगोनल रिलेशनशिप की बात करें तो लिथियम नाइट्रेट डीकंपोज होने पे क्या बनाते हैं, मेटल का नाइट्रेट बनाते हैं, मेटल का ऑक्साइड बनाते हैं, NO2 देते हैं और क्या देते हैं, O2 देते हैं। बोलो क्लियर हो गया, बोलो क्लियर हो गया। इसको भी समराइज करते हैं भैया, इसको भी समराइज करते हैं। लॉजिक समझना, हम थर्मल डीकंपोजिशन के बारे में या थर्मल स्टेबिलिटी के बारे में बात कर रहे हैं। अगर अल्कली मेटल की बात करूं, अल्कली मेटल की बात करूं तो अल्कली मेटल में except lithium, except lithium, except lithium आपको क्या मिलेगा, आपको मेटल के क्या मिल जाएंगे, ऑक्साइड मिल जाएंगे। क्या मिल जाएंगे, मेटल के ऑक्साइड मिल जाएंगे और क्या मिल जाएगा, O2 मिल जाएगा। लेकिन जो लिथियम होता है, लिथियम नाइट्रेट होता है, डीकंपोजिशन पे क्या क्या देता है, क्या क्या देता है जल्दी बता दो। Li2O देता है, प्लस O2 देता है, प्लस क्या देता है, NO2 देता है। जैसे कि अल्कलाइन अर्थ मेटल देते थे, जैसे कि कौन देते थे, अल्कलाइन अर्थ मेटल देते थे। बोलो क्लियर हुआ, बोलो क्लियर हुआ। चलो सर क्लियर हो गया, ठीक है, चलो सर क्लियर हो गया, ठीक है। बढ़ूं आगे, बढ़ जाऊं आगे। थर्मल स्टेबिलिटी की बात कर रहे थे तो मेटल नाइट्रेट अगर अल्कलाइन अर्थ मेटल के देखे जाएं तो मेटल ऑक्साइड दे रहे हैं, NO2 दे रहे हैं और O2 दे रहे हैं, ठीक है। बोलो क्लियर है। ऐसे ही लिथियम का भी देता है मेटल ऑक्साइड, NO2 और O2। लेकिन बाकी अल्कली मेटल की बात करें, किसकी बात करें, अल्कली मेटल की बात करें तो सॉरी नाइट्रेट देते हैं और O2 देते हैं, ठीक है। क्या देते हैं, MnO2 देते हैं, MnO2 देते हैं और O2 देते हैं, ठीक है। बढ़ू आगे, चलो देखते हैं नेक्स्ट कहानी, ठीक है। अगली कहानी है लिथियम नाइट्रेट, लिथियम का ऑक्साइड NO2 और ये O2 होगा, O2 होगा, O2 देता है, ठीक है। अब बात करता हूं कार्बोनेट की थर्मल स्टेबिलिटी के बारे में। किसके बारे में, कार्बोनेट की थर्मल स्टेबिलिटी के बारे में। अगर मैं कार्बोनेट और सल्फेट की थर्मल स्टेबिलिटी की बात करूं तो नीचे जाने पे थर्मल स्टेबिलिटी क्या होती जाती है, बढ़ती जाती है। समझना, जैसे जैसे नीचे जा रहे हैं इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर बढ़ रहा है तो स्टेबिलिटी कार्बोनेट की भी बढ़ती जाएगी और स्टेबिलिटी सल्फेट की भी बढ़ती जाएगी, सल्फेट की भी बढ़ती जाएगी। बस ये थंब रूल याद रख लीजिए। नीचे जैसे जैसे हम जाते जा रहे हैं स्टेबिलिटी कार्बोनेट की भी बढ़ती जाएगी और स्टेबिलिटी सल्फेट की भी बढ़ती जाएगी। लॉजिक क्लियर है, लॉजिक क्लियर है, ठीक है सर। आगे बढ़ाएं, नोट डाउन कर लो इसे, नोट डाउन कर। काफी बड़ा क्वेश्चन था, काफी ज्यादा बड़ा क्वेश्चन था, ठीक है। चलो देखना अगली कहानी, ठीक है। Starting with the sodium chloride, how would you proceed to prepare. अगर आप सोडियम क्लोराइड ले रहे हैं, क्या ले रहे हैं, सोडियम क्लोराइड ले रहे हैं, समझना भैया, तो आप सोडियम क्लोराइड से, ठीक है, सोडियम मेटल कैसे बना सकते हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड कैसे बना सकते हैं, सोडियम पेरोक्साइड कैसे बना सकते हैं, सोडियम कार्बोनेट कैसे बना सकते हैं। अगर आपने सोडियम क्लोराइड ले लिया और आपको उससे सोडियम मेटल बनानी है, क्या बोला बेटा मैंने, आपने सोडियम क्लोराइड ले लिया और सबसे पहले अगर उससे आपको सोडियम मेटल बनानी है तो आप किस सेल का यूज करते हैं, आप डाउन सेल का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं, डाउन सेल का यूज करते हैं। तो sodium metal is manufactured From electrolysis of fused sodium chloride आपने 40% लेना पड़ेगा एंड कैल्शियम क्लोराइड आपको 60% लेना पड़ेगा, किसमें, डाउन सेल में, और 873 केल्विन टेम्परेचर लेना पड़ेगा। और इस दौरान अगर आप बनाएँगे किसका, आयरन का कैथोड बनाएँगे, किसका बनाएँगे, आयरन का कैथोड बनाएँगे और ग्रेफाइट का एनोड बनाएँगे। क्या बनाएँगे, ग्रेफाइट का एनोड बनाएँगे। आपने क्या क्या ले लिया, आपने डाउन सेल लिया है, आप सोडियम क्लोराइड का यूज करके सोडियम मेटल बनाने जा रहे हैं, सोडियम मेटल बनाने जा रहे हैं। आपने डाउन सेल लिया है और सेल लिया है मतलब उसमें कैथोड और एनोड होगा ही होगा। आयरन का कैथोड बना दे रहे हैं हम और ग्रेफाइट का एनोड बना दे रहे हैं। किसका, आयरन का कैथोड बना दे रहे हैं। तो याद रखने का तरीका, आयरन का कैथोड है मतलब फीका, जिंदगी में कोई चीज अच्छी ना लगे तो उसे कहते हैं फीका, फीकी है यार ये चीज। तो आयरन का कैथोड और ग्रेफाइट का क्या बन रहा है, एनोड बन रहा है। तो जो सोडियम होगी वो कहाँ लिबरेट होगी भैया, सोडियम पॉजिटिव होती है, सोडियम कहाँ लिबरेट होगी, कैथोड पे। और क्लोरीन कहाँ लिबरेट होगी, सोडियम कैथोड पे गई तो क्लोरीन कहाँ लिबरेट होगी, एनोड पे लिबरेट होगी। तो देख लीजिए, एट कैथोड सोडियम पॉजिटिव एक इलेक्ट्रॉन गेन करके क्या बना रहे हैं, सोडियम बना रहे हैं। क्या बना रहे हैं, सोडियम बना रहे हैं। एक मिनट रुकना, सोडियम पॉजिटिव एक इलेक्ट्रॉन गेन करके क्या बना रहा है, सोडियम बना रहा है। ये ऐसा होना चाहिए था, ये ऐसा होना चाहिए था, ठीक है। और क्लोरीन मेल्ट होके क्या बना रहा है, क्लोरीन गैस बना रहा है, कहां पे, एनोड पे। इस तरीके से आप सोडियम प्राप्त कर सकते हैं। तो अल्टीमेटली आपको क्या याद रखना है, अगर आपने सोडियम क्लोराइड का यूज करा, ठीक है, और आपको सोडियम मेटल बनानी है तो आप डाउन सेल का यूज करेंगे जिसमें आयरन का कैथोड होगा और ग्रेफाइट का एनोड होगा। तो कैथोड जो होगा अगर आयरन का, उस पर सोडियम मेटल जाएगी, एक इलेक्ट्रॉन गेन करेगी और सोडियम मिल जाएगा आपको, ठीक है, सोडियम आयन गया, एक इलेक्ट्रॉन गेन करो, सोडियम मिल जाएगा, और आपको एनोड पे क्या मिल जाएगा, क्लोरीन मिल जाएगा। अब इसी सोडियम क्लोराइड का यूज करके आप सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाने जा रहे हैं, जिसे कहते हैं कास्टिक सोडा। हम ऑलरेडी ये बात डिस्कस कर चुके थे। कास्टिक सोडा अगर हमको बनाना है, नोट डाउन करना है इसे, अगर कास्टिक सोडा हमको बनाना है, हम कास्टनर कैलनर सेल का यूज करेंगे। किसका यूज करेंगे, कास्टनर कैलनर सेल का यूज करेंगे। सोडियम मेटल बनाना है, डाउन सेल का यूज कर रहे हैं। अगर हमको सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाना है NaCl का यूज करते हुए, तो हम कास्टनर कैलनर सेल का यूज करेंगे। तो दूसरा मैं बताने आपको जा रहा हूं, मैं सब डिस्कस कर चुका हूं। अगर आपको सोडियम हाइड्रोक्साइड को मैन्युफैक्चर करना है, सोडियम हाइड्रोक्साइड को मैन्युफैक्चर करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, NaCl, जिसे हम ब्राइन सॉल्यूशन कहते हैं, क्या कहते हैं, ब्राइन सॉल्यूशन कहते हैं, इसको कास्टनर कैलनर सेल लेना पड़ेगा। कास्टनर कैलनर सेल में क्या होता है, मरकरी का कैथोड होता है और कार्बन का एनोड होता है। कार्बन का क्या होता है, एनोड होता है। अब जो सोडियम होगा, सबसे पहले sodium metal which is discharge at cathode, ये कहां डिस्चार्ज होगा, कैथोड पे। कैथोड किससे मिलके बना है, मरकरी का।
कैथोड किससे मिलके बना है? मरकरी का। तो सोडियम अगर कैथोड पे डिस्चार्ज हुआ, कैथोड पे डिस्चार्ज हुआ जो कि मरकरी से मिलके बना है, तो भैया सोडियम और मरकरी आपस में मिलके अमलगम फॉर्मेशन कर देंगे। तो कैथोड पे क्या हो रहा है? सोडियम डिस्चार्ज हो रहा है और Na बन रहा है। ये वापस मरकरी से रिएक्शन करेगा और सोडियम अमलगम का फॉर्मेशन कर देगा। किसका फॉर्मेशन कर देगा? सोडियम अमलगम का फॉर्मेशन कर देगा। क्लोरीन वापस एनोड पे गया और Cl2 gas निकाल देगा। ठीक है, अब ये जो सोडियम अमलगम है, the sodium amalgam thus obtained is treated with water. इसको किससे ट्रीट करेंगे? वाटर से ट्रीट करेंगे और अपना क्या बन जाएगा? सोडियम हाइड्रोक्साइड बन जाएगा। क्या बन जाएगा? सोडियम हाइड्रोक्साइड बन जाएगा और हाइड्रोजन गैस लिबरेट हो जाएगी। क्लियर है? यस सर क्लियर है। हम NaCl का यूज करके सोडियम मेटल डाउन सेल में बना लिए हमने, और NaCl का यूज करके हमने सोडियम हाइड्रोक्साइड जिसे कास्टिक पोटास भी कहते हैं, इसे हमने कास्टनर कैलनर सेल में बना लिया। कास्टनर कैलनर सेल में जो एनोड बना होता है वो किसका बना होता है? कार्बन का। और कैथोड क्या बना होता है? मरकरी का। कैथोड मरकरी का बना है तो सोडियम आयन, NaCl का सोडियम आयन, सुनना जी, सोडियम आयन कहाँ गया? कैथोड के पास गया, कैथोड के पास गया और अमलगम का फॉर्मेशन हुआ। इस सोडियम अमलगम को हम पानी के साथ रिएक्शन कराएंगे और अपना NaOH बना लेंगे। ये मेरी कहानी थी। क्या समझ आ रहा है? समझ आ रहा है? यस सर आ रहा है। तीसरी चीज हमको क्या बनाना है, नोट डाउन करा। देखो भैया स्कूल में आपको थ्योरेटिकल तरीके से लिखना है, पूरी सारी चीजों को नोट डाउन करते हुए चलना पड़ेगा। अब मैं अगली बात करूं, क्या बात करूं, अगली बात करूं, अगली बात क्या है मेरी, देखिएगा जी, बड़े सिंपल तरीके से जाऊंगा। क्या बनाना था? पहला आपने सोडियम हाइड्रोक्साइड बना ली, तीसरा आपको बनाना है सोडियम परऑक्साइड। क्या बनाना है? Sodium peroxide. किसका यूज कर रहे हो? हम सर यूज कर रहे हैं NaCl का। किसका यूज कर रहे हैं? NaCl का। और क्या बनाने जा रहे हैं? सोडियम परऑक्साइड बनाने जा रहे हैं। सोडियम परऑक्साइड क्या होता है पहले तो जान लो, Na2O2 होता है। तो समझिएगा, sodium peroxide is obtained by heating sodium in excess of air. आप क्या करेंगे, सबसे पहले सोडियम को एक्सेस ऑफ एयर में गर्म करेंगे। The initially formed sodium oxide, तो इनिशियली आपको क्या बनेगा? सोडियम ऑक्साइड मिलेगा। क्या मिलेगा? सोडियम ऑक्साइड मिलेगा। अब इस सोडियम ऑक्साइड का अगर आप एक्सेस ऑफ ऑक्सीजन में रिएक्शन करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा? सोडियम परऑक्साइड मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा? सोडियम परऑक्साइड मिल जाएगा। मतलब अगर आपको सोडियम परऑक्साइड बनाना है तो सबसे पहले आप क्या करिए, सोडियम को एक्सेस ऑफ एयर में गर्म करिए, पहले सोडियम ऑक्साइड मिलेगा, सोडियम ऑक्साइड की फिर आप और ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कराइए, आपको सोडियम परऑक्साइड मिल जाएगा। बोलो क्या मिल जाएगा? सोडियम परऑक्साइड मिल जाएगा। ठीक है सर, ठीक है sir. Sodium carbonate, sodium carbonate मतलब क्या होता है? Na2CO3, Na2CO3, ये कुछ और नहीं, ये तो सॉल्वे प्रोसेस है, कोई और नहीं, सॉल्वे प्रोसेस, जिसमें पहले हम अमोनिया फिर CO2 और H2O की रिएक्शन करते थे, बाद में NaCl डालते थे और हमारा क्या मिलता था? सोडियम बाइकार्बोनेट मिलता था, जो कि अपना लेस सॉल्यूबल था, उसको निकाल के अलग करते थे, गर्म करने पे सोडियम कार्बोनेट और CO2 और H2O मिल जाता था। याद आ गई कहानी, मैंने अलग अलग स्टेप में बताई थी, यहाँ पे मैंने डायरेक्ट दे दिया अमोनिया CO2 H2 और साथ में NaCl तो भैया आपका सोडियम बाइकार्बोनेट जो कि लेस सॉल्यूबल था उसको हीट करा अपन ने तो अपना सोडियम कार्बोनेट मिल गया। इस तरीके से आप क्या बना सकते हैं भैया, इस तरीके से आप सबसे पहले सोडियम मेटल डाउन सेल में, N A O H Castner Kellner cell में सोडियम परऑक्साइड बना सकते हैं। सोडियम को एयर की प्रेजेंस में गर्म करा, फिर और एयर की प्रेजेंस में गर्म करा तो सोडियम परऑक्साइड मिल गया और आप सोडियम कार्बोनेट बना सकते हैं। क्या लॉजिक क्लियर है? क्या लॉजिक क्लियर है? एग्जामिनर कुछ भी पूछे ना डरना है ना घबराना है, बस बढ़ते चले जाना है, ठीक है। यहां अल्टीमेटली डाउन सेल से जो हम सोडियम मेटल निकाल रहे थे और दूसरा अपन कौन सा बोला, कास्टनर केलनर सेल, ये इंपॉर्टेंट है, सॉल्वे प्रोसेस इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बढ़ूं आगे, चलो सर बढ़ जाइए आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की। अब है अगला क्वेश्चन अपना, समझना, व्हाट हैपन व्हेन, जब मैग्नीशियम को एयर में गर्म किया जाए। बोलने की जरूरत नहीं है, अगर मैग्नीशियम को एयर में गर्म कर रहे हैं, एयर के दो ही कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं बेटा, एक होता है ऑक्सीजन और एक होता है नाइट्रोजन, ठीक है। अगर मैग्नीशियम को एयर में गर्म करा तो मैग्नीशियम ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके क्या बना लेगा, मैग्नीशियम ऑक्साइड बना लेगा, और नाइट्रोजन के साथ रिएक्शन करके क्या बना लेगा, मैग्नीशियम नाइट्राइड बना लेगा। तो पहले क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए, बहुत सिंपल है, मैग्नीशियम अगर ऑक्सीजन से रिएक्शन करेगा तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बना देगा, और अगर यही मैग्नीशियम नाइट्रोजन के साथ रिएक्शन करेगा तो मैग्नीशियम नाइट्राइड बना देगा। सारी रिएक्शन लिख के इसीलिए दे रहा हूं ताकि बेटा आपका टाइम वेस्ट ना हो, ज़्यादा लेंदी लेक्चर ना जाए। दूसरा, क्विक लाइम को अगर आप सिलिका के साथ गर्म करें, क्या मैंने क्विक लाइम आप लोगों को बताया है? यस सर, क्विक लाइम आपने हमको बताया है, कैल्शियम ऑक्साइड होता है, सिलिका कुछ और नहीं होता, एस आई ओ टू होता है। दोनों को मिक्स कर दो, रिएक्शन आपके सामने लिखी हुई है, C A S I O three बन जाएगा, जिसे कैल्शियम सिलिकेट कहते हैं। क्या कहते हैं? कैल्शियम सिलिकेट कहते हैं। यस सर, ये भी हमें क्लियर हो गया, ये भी हमें क्लियर हो गया। NCERT छान डालना है, क्या करना है, NCERT हमें छान मारना है, ठीक है सर। हमें मैग्नीशियम जब एयर की प्रेजेंस में गर्म करा तो एयर के दो ही कॉन्स्टिट्यूएंट है, एक है ऑक्सीजन जो कि 21% और एक है अपनी नाइट्रोजन जो 78% है। ये बन गया ऑक्साइड, ये बन गया आपका नाइट्राइट। सिलिका के साथ रिएक्शन करा तो क्या बन गया सर, कैल्शियम सिलिकेट बन गया। अब क्लोरीन रिएक्ट करे स्लैक्ड लाइम के साथ, क्या हमने ये रिएक्शन ऑलरेडी करी हुई है? सब करा हुआ है हमने। स्लैक्ड लाइम क्या होता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, और क्लोरीन क्या होता है, सी एल टू होता है। जब क्लोरीन की स्लैक्ड लाइम के साथ रिएक्शन करेंगे तो भैया ये क्या कर देगा, इसमें से पानी निकाल देगा। क्या कर देगा, पानी निकाल देगा, और क्या बना देगा आपका कैल्शियम, क्या बनाएगा, ब्लीचिंग पाउडर, कैल्शियम क्लोराइड नहीं, ब्लीचिंग पाउडर। तो देखो वो रिएक्शन क्या होती है, अगर क्लोरीन की रिएक्शन आपने कर दी है किसके, स्लैक्ड लाइम की रिएक्शन आपने कर दी है क्लोरीन के साथ, तो आपका सी ए सी एल टू और C A O C L whole twice, और क्या बन गया, पानी निकल गया। इसे कहते हैं ब्लीचिंग पाउडर। ब्लीचिंग पाउडर की रिएक्टिंग स्पीसीज यही होती है।
ब्लीचिंग पाउडर की रिएक्टिंग स्पीसीज यही होती है। ब्लीचिंग पाउडर सोडियम हाइपोक्लोराइट कहलाता है। क्या कहलाता है? Sodium hypochlorite, C A O C L whole twice. Clear हो गया? क्लियर हो गया। चलिए और क्या दिया हुआ है लास्ट में पढ़िए। अगर कैल्शियम नाइट्रेट को हीट करा, याद करिए ये क्या है? अल्कलाइन अर्थ मेटल का नाइट्रेट है। किसका नाइट्रेट है? अल्कलाइन अर्थ मेटल का नाइट्रेट है। अगर कैल्शियम नाइट्रेट को गर्म करेंगे तो मेटल, अ, ऑक्साइड देगा, ठीक है, उस मेटल का ऑक्साइड देगा, क्या देगा? NO2 देगा और क्या देगा? O2 देगा। हम ऑलरेडी अभी ऊपर डिस्कस कर चुके हैं, ये देखो अभी हम ऊपर ऑलरेडी इसको डिस्कस कर चुके हैं कि अगर अल्कलाइन अर्थ मेटल के, अ, को अपन गर्म करते हैं, नाइट्रेट को गर्म करते हैं तो मेटल का ऑक्साइड NO2 और O2 मिलता है, similar as lithium, similar as lithium. Clear हो गया? चलो इसे भी नोट डाउन कर लो, इसे भी नोट डाउन कर लो, इसे भी नोट डाउन कर लीजिए आप। बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ, अगले क्वेश्चन के बारे में बात करें। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है मेरा, describe two important uses of each of the following. सब पढ़ाया हुआ है। कास्टिक सोडा, कास्टिक सोडा कुछ और नहीं होता, NaOH होता है। कास्टिक सोडा कुछ और नहीं होता, NaOH होता है। सबके पीछे मैं एक लेक्चर लेके आया था, बस यहाँ पे तो रिवीजन चल रहा है इसलिए थ्योरी मैंने लिखी हुई रखी है। कास्टिक सोडा का यूज किसमें किया जाता है? इसका यूज किया जाता है सोप, पेपर, आर्टिफिशियल सिल्क के बनाने में और पेट्रोलियम रिफाइनिंग में और प्यूरिफिकेशन ऑफ बॉक्साइट में, ठीक है। दूसरा यूज क्या होता है इसका? टेक्सटाइल इंडस्ट्री में यूज किया जाता है, मर्सराइजेशन ऑफ कॉटन फैब्रिक्स में। किसमें? मर्सराइजेशन ऑफ कॉटन फैब्रिक्स में। ये कास्टिक सोडा के यूज है। क्लियर है? दूसरा, अगर सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट क्या होता है? Na2CO3, जिसे कहते हैं वॉशिंग सोडा, जिसे अपन क्या नाम देते हैं? वॉशिंग सोडा। इसका एक्चुअल फॉर्मूला लिखें तो ये डेकाहाइड्रेटेड होता है, Na2CO3 dot ten H two O, ten H two O. Washing soda, washing powder, Nirma, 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 दूध की सफेदी निरमा से है। मतलब इसका यूज किसमें किया जाएगा? कपड़ों को साफ करने में। मतलब सबसे पहला यूज है कि या तो इसका वाटर की सॉफ्टनिंग में किया जाता है, या लॉन्ड्रिंग में किया जाता है और क्लीनिंग में किया जाता है। इसके अलावा आप सोडियम कार्बोनेट का यूज करके ग्लास, सोप, बोरेक्स और पेपर, पेंट और टेक्सटाइल इंडस्ट्री में भी यूज इसको कर सकते हैं। किस किस में? देखिए भाई, किसी भी सब्सटेंस का कोई सिंगल यूज नहीं होता, इसके मल्टीपल यूज होते हैं, क्योंकि जो इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ है हर किसी सब्सटेंस को मल्टीपल लेवल पे या मल्टीपल डायमेंशन में यूज किया जा रहा है। गेटिंग इट और नॉट? तो आपका, आपने कास्टिक सोडा का यूज देख लिया, दूसरा आपने किसका यूज देख लिया, आपने सोडियम कार्बोनेट का यूज देख लिया, ठीक है। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये सिर्फ स्कूल एजुकेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। जो चीज़ें कॉम्पिटिशन के लिए इंपॉर्टेंट थी मैं आपको बताते हुए चल रहा हूँ, इनको तो अपन डिटेल में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। क्या नोट डाउन करा आपने इसको? नोट डाउन करा आपने इसको?
चलो बढ़ाता हूं नेक्स्ट कहानी, नेक्स्ट कहानी समझना, इसी में है अपना कास्टिक सोडा। तीसरा एप्लीकेशन पूछा था क्विक लाइम। क्विक लाइम क्या था? कैल्शियम ऑक्साइड, कैल्शियम ऑक्साइड चूना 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 लगाना, समझ रहे हो ना। तो कैल्शियम ऑक्साइड का यूज किसमें किया जाता है? It is used in the manufacturing of sodium carbonate. इसका यूज किसमें किया जाता है? सोडियम कार्बोनेट में यूज किया जाता है, from caustic soda, caustic soda. दूसरा, it is employed in the purification of sugar and in the manufacturing of dye stuff. इसका डिटेल डिस्कशन हम कर चुके हैं। इसका यूज किसमें किया जाता है? प्यूरिफिकेशन अगर आपको शुगर का करना है और क्या करना है, मैन्युफैक्चर करना है डाई स्टफ्स का। क्या करना है? डाई स्टफ का मैन्युफैक्चर करना है। उसमें किसका यूज किया जाता है? क्विक लाइम या चूने का, सीएओ का। बोलो क्लियर है? बोलो क्लियर है? चलो सर क्लियर है तो आगे बढ़ाते हैं कहानी को। ये हो गया क्विक लाइम, ये हो गया अपना क्विक लाइम। नेक्स्ट कहानी देखना, नेक्स्ट कहानी देखना, ठीक है। अगली कहानी है draw the structure of BeCl2। क्या नहीं बताया था BeCl2 का? BeCl2 वेपर फेज में और सॉलिड फेज में। अगर वेपर फेज में पाया जा रहा है तो डाइमेरिक स्ट्रक्चर होगा, ठीक है, और अगर सॉलिड स्टेट में पाया जा रहा है तो पॉलीमेरिक स्ट्रक्चर होगा। तो देखिए draw the structure of BeCl2 in the vapour state it exist as chloro bridge dimer, dimeric structure होता है। ये देखिए BeCl2, ठीक है, डाइमर के फॉर्म में पाया जा रहा है तो B E, B E two C L four होगा। और अगर ये सॉलिड स्टेट में पाया जा रहा है, कोई भी चीज सॉलिड स्टेट में तभी पाई जाती है जब वो पॉलीमेरिक स्ट्रक्चर बनाए, तो ये क्या बनाता है? पॉलीमेरिक स्ट्रक्चर बनाता है, जिसमें भी क्लोरो ब्रिजिंग देखने मिलती है। सेम इसी स्ट्रक्चर को बढ़ाते गए, बढ़ाते गए, बढ़ाते गए, ये आपका क्लोरो ब्रिज डाइमर वाला, क्लोरो ब्रिज, अ, क्लोरो ब्रिज वाला आपको पॉलीमेरिक स्ट्रक्चर दिख जाएगा। तो ये स्ट्रक्चर होगा वेपर फेज में, स्ट्रक्चर होगा सॉलिड फेज में। क्लियर है? एग्जामिनर कुछ भी पूछे, देखो भाई NCERT एक्सरसाइज है, कुछ और नहीं, जो हम पीछे पढ़ के आए थे उसी का एक्सटेंडेड रूप है जिसको यहाँ वापस रिवाइज करवाया जा रहा है। तो ज्यादा समय लूंगा तो लेक्चर भी लेंदी पड़ेगा, आपको सिर्फ नोट डाउन करते हुए चलना है। सब डेप्थ में मैंने अपने तरीके से पढ़ाया हुआ है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखना, बढ़ू आगे, नोट डाउन कर लिया इसे। चलो नेक्स्ट, अगला है the hydroxide and carbonate of sodium and potassium are easily soluble in water while the corresponding salt of magnesium and calcium are sparingly soluble in water. Explain. आपको क्या बोल रहा है, अगर आप हाइड्रोक्साइड की बात करो किसके, सोडियम के, देखना जी, आप सोडियम के हाइड्रोक्साइड की बात करो या आप किसकी बात कर लो, पोटेशियम के हाइड्रोक्साइड की बात कर लो, ठीक है, ठीक है, the hydroxide and carbonate of sodium and potassium. और अगर इनके कार्बोनेट की बात कर लो Na2CO3, या आप इनके कार्बोनेट की बात कर लो K2CO3, ठीक है सर। ये क्या है, इजीली सॉल्यूबल है पानी में। क्या है, पानी में इजीली सॉल्यूबल है। अगर पानी में इजीली सॉल्यूबल है, कोई भी चीज सॉल्यूबल तब होती है बेटा, मैंने आपको बताया था जब हाइड्रेशन एंथैल्पी ज्यादा होगी लेटाइस एंथैल्पी की तुलना में। चलो मैंने लिख दिया, ठीक है। लेकिन वहीं आप करस्पॉन्डिंग सॉल्ट मैग्नीशियम की बात कर दो, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड की बात कर दो, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड की बात कर दो या कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की बात कर दो, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की बात कर दो, एंड अगर मैग्नीशियम कार्बोनेट की बात कर दो, मैग्नीशियम कार्बोनेट की बात कर दो एंड कैल्शियम कार्बोनेट की बात कर दो, तो they are sparingly soluble in water. ये कैसा है? स्पैरिंगली सॉल्युबल है वाटर में। इसको एक्सप्लेन करना है अपने को, तो समझना, due to the larger size of sodium and potassium, अगर सोडियम और पोटेशियम का लार्जर साइज है, साइज अगर बढ़ा, लेटाइस एनर्जी क्या होती है बेटा? Q1 Q2 या charge upon radius, Q1 Q2 upon R square. अगर साइज बढ़ा तो लेटाइस एनर्जी कम होती गई, समझ रहे हो ना। अल्कली मेटल का साइज ज्यादा होता है और अल्कलाइन अर्थ मेटल का साइज कम हो जाता है। क्यों? क्योंकि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ जाता है। तो मैं कह सकता हूं due to larger size of sodium and potassium as compare to magnesium and calcium, जो कि अल्कलाइन अर्थ मेटल है, the lattice energy of hydroxide and carbonate of sodium and potassium are much more lower. देख सकते हैं, much more lower than those of the hydroxide and carbonate of magnesium and calcium. इनकी लेटाइस एनर्जी बहुत ज़्यादा कम है, जबकि इनकी लेटाइस एनर्जी थोड़ी ज़्यादा है, ठीक है। As a result the hydroxide and carbonate of sodium and potassium are easily soluble in water, while the corresponding salt of magnesium and calcium are sparingly soluble in water. Clear हो गया। आपसे बोला जा रहा है कि अल्कली मेटल के, चाहे आप हाइड्रोक्साइड की बात करें चाहे कार्बोनेट की बात करें, वो इजीली सॉल्युबल होते हैं पानी में। क्यों? क्योंकि साइज बड़ा होने की वजह से लेटाइस एनर्जी कम है। लेकिन वहीं अगर आप अल्कलाइन अर्थ मेटल की बात करो, उनके कार्बोनेट की बात करो, हाइड्रोक्साइड की बात करो, साइज इनका भैया कम है, उनका साइज बड़ा था, इनका साइज कम है। साइज कम है मतलब लेटाइस एनर्जी ज्यादा है, लेटाइस एनर्जी ज्यादा है तो उतने सॉल्युबल नहीं होंगे। क्यों? लेटाइस एनर्जी क्या होती है? एक कैटायन एनायन को पकड़ के रखना। अब लेटाइस एनर्जी ज्यादा है मतलब इतने आसानी से बॉन्ड नहीं टूट रहा है, तो भैया सॉल्युबिलिटी कैसी हो जाएगी? कम हो जाएगी। प्लीज नोट डाउन करें इसे, प्लीज नोट डाउन करें इसे। और अल्टीमेटली सॉल्युबिलिटी तभी होती है जब लेटाइस एनर्जी कम और हाइड्रेशन एनर्जी ज्यादा। लेटाइस एनर्जी बढ़ती जाएगी, सॉल्युबिलिटी कम होती जाएगी। लॉजिक क्लियर है, लॉजिक क्लियर है। बढ़ू आगे बेटा, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। Describe the importance of the following. आपको इंपॉर्टेंस बतानी है लाइमस्टोन की। लाइमस्टोन क्या होता है भैया, कुछ बताने की जरूरत है क्या? कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है। इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है? घरों में टाइल्स वाइल्स लगती है, वहां यूज होता है। टूथपेस्ट जो होते हैं उनमें इसका यूज किया जाता है। तो specially precipitated calcium carbonate is extensively used in the manufacturing of high quality paper. इसका सबसे पहला यूज होता है हाई क्वालिटी पेपर के तौर पे, ठीक है। It is also used as a antacid. इसका यूज एंटा एसिड के तौर पे भी किया जाता है। जिस जिसको अंडरलाइन कर रहा हूं उसको अंडरलाइन आप लोग याद कर लेना। हाई क्वालिटी पेपर बनाने में सिर्फ रटना है, मैं कुछ कर नहीं सकता इसका, इसको सिर्फ रटना है। हाई क्वालिटी पेपर बनाने में और एंटा एसिड के तौर पे यूज होता है। इसके अलावा माइल्ड एब्रेसिव इन टूथपेस्ट, अब भी मैंने कहा इसका यूज टूथपेस्ट में भी होता है। और it is a constituent of chewing gum and as a filler in cosmetics. इसका यूज च्विंगम के तौर में, चिंगम में भी किया जाता है और कॉस्मेटिक्स में भी किया जाता है। कौन बेटा? अपना लाइमस्टोन। चलो दूसरी बात करूं सीमेंट की, किसकी बात करूं? सीमेंट की। सीमेंट का इंपॉर्टेंस क्या है बताओ, खुद ही बताओ। बकवास क्वेश्चन है, मुझे भी पता, आपको भी लग रहा होगा बकवास क्वेश्चन, लेकिन करना तो है ही। सीमेंट का किसको बनाने में यूज की जाती है? घर बने हैं, मैं यहां जहां खड़ा हूं, जो मेरा फ्लोर है, ठीक है, फ्लोर बनाने में भी सीमेंट लगी होगी। तो it is an important building material and it is used in concrete and reinforcing concrete, in plastering and in the construction of bridges, dam and building. ठीक है सर, ये सीमेंट हो गई, ये सीमेंट के एप्लीकेशन हो गए। ठीक है, अब बात करें अपन plaster of Paris. Plaster of Paris बताने की जरूरत है क्या? पीओपी का इतना बढ़िया मैंने एक्सप्लेनेशन दिया था, मैंने बताया था डेंटिस्ट्री में यूज करते हैं, ऑर्नामेंट में यूज करते हैं, बस्ट बनाने में यूज करते हैं इसको। इसके अलावा हाथ टूट जाए, हाथ टूट जाए, फ्रैक्चर वैक्चर हो जाए, उसमें इसका यूज किया जाता है। तो बताइए, it is extensively used in building industry as well as in plasters. ठीक है, it is used in dentistry, इसका यूज डेंटिस्ट्री में किया जाता है, ऑर्नामेंट वर्क में इसका यूज किया जाता है, मेकिंग कास्ट, वो जो पुतले बने होते हैं उनको बनाने में, ठीक है, एंड बस्ट बनाने में यूज किया जाता है। It is also used in immobilising the affected part of organ where is there is a bone fracture. अगर बोन फ्रैक्चर या मोच आ गई है और आप चाह नहीं रहे हैं कि आपका हाथ इधर उधर मुड़े, तो आपको प्लास्टर बांध दिया जाता है। क्या बांध दिया जाता है? प्लास्टर बांध दिया जाता है। तो ये इंपॉर्टेंस हो गई लाइमस्टोन की, सीमेंट की और पीओपी की, प्लास्टर ऑफ पेरिस की। किसकी? प्लास्टर ऑफ पेरिस की। क्लियर है बेटा? क्लियर है? यस सर, अगर क्लियर है तो देखिए अगली कहानी, अगली कहानी देखिएगा बेटा। नोट डाउन कर लिया ना इसे, इसे नोट डाउन कर लिया। अगला एक और एप्लीकेशन पूछा हुआ है शायद इन्होंने किसी और का, हाँ नहीं इतना ही पूछा था। क्वेश्चन 22 देखते हैं। आपसे बोला जाता है जो लिथियम होता है उसके सॉल्ट कॉमनली हाइड्रेटेड होते हैं while the other alkaline earth metal are usually anhydrous. ऐसा क्यों बताइए? ऐसा इसीलिए होता है, अगर आप लिथियम को देखें, इधर सुनना, लिथियम को देखें, लीना के आरबीसीज क्या हुए, फरार हुए। अगर आप लिथियम को देखेंगे साइज छोटा, साइज बढ़ता गया, साइज और बढ़ता गया, साइज और बढ़ता गया, साइज और बढ़ता गया, साइज और बढ़ता गया। लिथियम का साइज छोटा है और साइज और हाइड्रेशन एंथैल्पी एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। अगर इसका साइज छोटा है बेटा तो इसका हाइड्रेशन बहुत ज्यादा हो जाता है। क्या लिखा है क्वेश्चन पढ़ो एक बार फिर से। लिखा है लिथियम के सॉल्ट कॉमनली हाइड्रेटेड होते हैं, जैसे भी अपन ने देखा था ना lithium salt L I C L dot two H two O, lithium salt hydrated है, लिथियम मैग्नीशियम के डाई, साथ डायगोनल रिलेशनशिप बना रहा है तो M G C L two dot six H two O वो भी हाइड्रेटेड था। ऐसा इसीलिए है because of the small size.
अगर इसका स्मॉल साइज है अमंग अल्कली मेटल तो lithium can polarize water molecule more easily than the other alkaline earth alkali metal and get attached to lithium salts as water of crystallization. For example, lithium chloride crystallize होता है LiCl dot two S two but sodium chloride crystallizes as only NaCl. क्या हुआ, लिथियम का साइज छोटा होता है सर तो हाइड्रेशन इसका आसानी से हो जाता है, तो लिथियम के जो सॉल्ट बनते हैं वो पानी को आसानी से अपनी तरफ क्या कर लेते हैं, हाइड्रेट कर लेते हैं as a water of crystallization. लेकिन सोडियम क्लोराइड के साथ या बाकी अल्कली मेटल KCl के साथ या RbCl के साथ या CsCl के साथ ऐसा देखने नहीं मिलता। लिथियम का साइज छोटा है तो हाइड्रेशन एंथैल्पी बहुत ज़्यादा हाई, हाइड्रेशन एंथैल्पी बहुत ज़्यादा हाई, तो ये क्या करता है, इसके सॉल्ट जो होते हैं उन वो कैसे पाए जाते हैं, हाइड्रेटेड फॉर्म में पाए जाते हैं। क्लियर हो गया? अल्टीमेटली क्या याद रखना है, इसका साइज कैसा होता है, छोटा होता है। तो smaller size among alkali metal, lithium polarize water और पोलराइज कर लेता है तो मोर इजीली क्या बना लेता है, हाइड्रेटेड सॉल्ट बना लेता है। क्लियर है? चलो आगे बढ़ूं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं, कर ले नेक्स्ट क्वेश्चन की बात। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखना मेरा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखना मेरा। Why is lithium fluoride almost insoluble? Lithium fluoride जो है ऑलमोस्ट इनसॉल्युबल क्यों होता है? देखना भैया, लिथियम को देखें आप छोटा साइज, फ्लोरीन को देखें आप छोटा साइज, दोनों का साइज छोटा है। अगर लिथियम फ्लोराइड का साइज बहुत छोटा है तो लेटाइस एनर्जी बहुत ज्यादा होगी। तो मैं क्या लिख रहा हूं, lithium fluoride is almost insoluble in water, almost insoluble in water, insoluble in water. NCERT में भी दिया है, इंटेक्स्ट क्वेश्चन में भी है। Lithium fluoride is almost insoluble in water because, because lattice energy is very high, is very high, ठीक है। या मैं ये भी लिख सकता हूं और लेटाइस एनर्जी बहुत ज्यादा है हाइड्रेशन एनर्जी की तुलना में, तो भैया इसकी सॉल्युबिलिटी बहुत ज्यादा कम होगी। लेकिन lithium chloride soluble only in water but also in acetone, whereas lithium chloride soluble not only in water but also in acetone, ऐसा क्यों है? अब देखो, अगर आप लिथियम फ्लोराइड को देख रहे हैं और लिथियम क्लोराइड को देख रहे हैं, कैटायन तो सेम है लेकिन एनायन का साइज नीचे जाने पे बढ़ रहा है। एनायन के पास होती है बेटा पोलराइजेबिलिटी, पोलराइजेबिलिटी, और पोलराइजेबिलिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है साइज या रेडियस के। कौन सा रूल कहता है? फजान रूल कहता है। कौन सा रूल कहता है? फजान रूल कहता है कि भैया कैटायन के पास पोलराइजिंग पावर होती है जिससे जो आयनिक बॉन्ड बन रहा है कैटायन और एनायन के बीच में, अगर कैटायन के पास पोलराइजिंग पावर है तो वो एनायन को अपनी तरफ पोलराइज कर सकता है, और एनायन के पास होती है पोलराइजेबिलिटी, और एनायन की पोलराइजेबिलिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है रेडियस के। अगर नीचे जा रहे हैं एनायन को मैं देखूं तो पोलराइजेबिलिटी बढ़ रही है, पोलराइजेबिलिटी बढ़ रही है, और अगर पोलराइजेबिलिटी बढ़ रही है तो कोवेलेंट कैरेक्टर भी बढ़ रहा है, और अगर कोवेलेंट कैरेक्टर बढ़ रहा है मतलब मैं ये कह सकता हूं कि इनकी सॉल्युबिलिटी ऑर्गेनिक कंपाउंड में या ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में बढ़ती जाएगी। क्यों? क्योंकि अगर आयनिक कैरेक्टर ज़्यादा है तो पानी में सॉल्युबल होते हैं, लेकिन कोवेलेंट कैरेक्टर बढ़ता गया तो उनकी सॉल्युबिलिटी ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में भी बढ़ती जाएगी। तो क्या लिखा है, L I C L soluble not only in water but also in acetone, because इसमें क्या आ गया, इसमें कोवेलेंट कैरेक्टर बढ़ गया। तो मैं लिख सकता हूं L I C L is having covalent character, that's why it is also soluble in, that's why it is also soluble in, also soluble in acetone. Acetone जो कि कैसा है अपना ऑर्गेनिक सॉल्वेंट, कैसा है अपना ऑर्गेनिक सॉल्वेंट है। बोलो क्लियर हो गया, बोलो क्लियर हो गया। अगर क्लियर हो गया तो आगे बढ़ाऊं, आगे बढ़ा लूं। लिथियम फ्लोराइड इनसॉल्युबल है, क्यों? क्योंकि क्या हो रहा था भैया, इसकी लेटाइस एनर्जी ज्यादा थी किसकी तुलना में, हाइड्रेशन एंथैल्पी की तुलना में। लेकिन लिथियम क्लोराइड में आप देखेंगे फ्लोराइड की तुलना में इसमें पोलराइजेबिलिटी बढ़ गई, कोवेलेंट कैरेक्टर बढ़ गया, तो इसकी सॉल्युबिलिटी भी एसीटोन में बढ़ जाएगी। ठीक है सर, बिल्कुल क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है। अगली कहानी देखना, अगली कहानी देखना, देखना नेक्स्ट कहानी। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अपना है explain the significance of, explain the significance of sodium, potassium, magnesium and calcium in biological fluid. अब ये ऐसा क्वेश्चन है भाई, समझिए, जो बायोलॉजी के स्टूडेंट है, नीट वीट की तैयारी कर रहे हैं, उनसे तो मुझे बोलने की जरूरत ही नहीं है, लेकिन जो मैथ्स वाला बच्चा है उनको क्या पता क्या रोल है, लेकिन NCERT में आखिरी में दिया हुआ है, तो वही मैंने कहा ना कुछ चीजें यहाँ नहीं आएंगी, और उसमें से एक क्वेश्चन जो हमेशा पूछा जाता है, मोस्टली पाया जाने वाला या सबसे ज्यादा पाया जाने वाला इंट्रासेल्युलर फ्लूइड कौन सा है, वो क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछा जाता है, क्योंकि मैं बोल रहा हूं कि एक्सपीरियंस के बेसिस पर क्वेश्चन क्या पूछे जाएंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या आएगा वो मैं बता दे रहा हूं, लेकिन बाकी पूरे रोल मैं आपके सामने डिस्कस कर रहा हूं। सबसे पहले देखते हैं role of sodium and potassium, जो कि ग्रुप वन के मेंबर है। पहले इनका देख लेते हैं, ग्रुप वन के मेंबर है, इनका क्या रोल है। अब अगर हम बात करें, sodium ion primarily found outside the cell.
सोडियम आयन सबसे ज्यादा आउटसाइड द सेल पाया जाता है in blood plasma and other interstitial fluid, ठीक है। मतलब कोई भी अपनी सेल है, देखिए ये जो सेल होती है बॉडी में जो कि अपनी बेसिक यूनिट होती है, ये सेल है, ठीक है, ये हमेशा मोस्टली आउटसाइड द सेल पाया जाता है जो कि इंटरस्टिशियल फ्लूइड या प्लाज्मा के तौर पे, ठीक है। दूसरा, पोटेशियम आयन प्रेजेंट होता है mostly inside the cell. Potassium ion कहां प्रेजेंट होता है? Mostly inside the cell present होता है। अब इनके रोल क्या है समझना। पोटेशियम आयन स्पेसिफिकली किसमें हेल्प करते हैं? These ion help in transmission of nerve signal. किसमें? नर्व सिग्नल। किसमें? नर्व सिग्नल के ट्रांसमिशन में, जिसे हम सोडियम पोटेशियम पंप के नाम से भी जानते हैं। Potassium ion are the most abundant cation within the cell fluid. ये बहुत इंपॉर्टेंट कहानी है। मोस्ट अबंडेंट, अ, आपका cation, potassium ion are the most abundant cation within the cell, within the cell fluid. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्वेश्चन पूछा जाता है। दे एक्टिवेट मैनी एंजाइम, ये बहुत सारे एंजाइम को एक्टिवेट करता है and participate in the oxidation of glucose to produce ATP. और जब ग्लूकोज से एटीपी बनती है उस दौरान ये बहुत सारे एंजाइम को एक्टिवेट करने का काम करता है। और याद रखिएगा, जब नर्व का सिग्नल होता है सोडियम पोटेशियम पंप में के थ्रू, तो सोडियम पोटेशियम पंप में इनका बायोलॉजिकल रोल सबसे ज्यादा होता है। नाम में ही छु-, छुपा हुआ है सोडियम पोटेशियम पंप, जिसके थ्रू नर्व का सिग्नल, अ, नर्व सिग्नल ट्रांसमिशन होता है, उसमें बहुत ज्यादा रोल ये अदा करते हैं। तो ये रोल हुआ अपना सोडियम और पोटेशियम का। प्लीज इसे नोट डाउन कर लो, प्लीज इसे नोट डाउन कर लो। क्या मैं अगले, अ, कॉन्सेप्ट पे बढ़ूं? Role of magnesium and calcium आप लोगों के सामने लेके आ जाऊं, role of magnesium and calcium आप लोगों के सामने लेके आ जाऊं। अगर ऐसा है तो समझिएगा role of magnesium and calcium. बात करें role of magnesium and calcium के बारे में, ठीक है, तो magnesium and calcium play important role in biological process. किसी भी बायोलॉजिकल प्रोसेस में ये इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं, ठीक है। Magnesium ion catalyse a number of enzymes, जैसे मैंने अभी बताया एटीपी, ग्लूकोज से एटीपी जब बनाते हैं पोटेशियम आयन बहुत बड़ा रोल अदा करता है, वैसे ही मैग्नीशियम आयन बहुत बड़ा रोल अदा करता है किसी भी एंजाइमेटिक रिएक्शन में, ठीक है। चलो, magnesium ion are present in chlorophyll A. अच्छा, बायोलॉजिकल सिस्टम में जो क्लोरोफिल ए होता है उसमें मैग्नीशियम आयन प्रेजेंट होते हैं। The green colouring pigment of plant which is absorbing light and essential for photosynthesis. तो मैग्नीशियम आयन कहां प्रेजेंट होता है? क्लोरोफिल ए में। अगली बात समझना, about 99% ऑफ बॉडी कैल्शियम, कैल्शियम की बात करूं तो 99% बॉडी कैल्शियम प्रेजेंट होता है बोन में, हड्डियों में और अपने किसमें, टीथ में, एज एपेटाइट, ठीक है। ये कहां प्रेजेंट होता है? 99% कहां प्रेजेंट होता है? बोन में और हड्डियों में। Calcium ion and the enamel on ions are also important, uh, in blood clotting. Calcium ion Are also important in blood clotting. ठीक है, कैल्शियम आयन किसके लिए इंपॉर्टेंट होता है? ब्लड क्लॉटिंग के लिए बहुत बड़ा रोल अदा करता है। And are required to trigger the contraction of muscle, और अगर मसल का कॉन्ट्रैक्शन कराना है तो कैल्शियम आयन उसमें बहुत बड़ी भूमिका अदा करता है। ठीक है, and maintain the regulation of heart beat, और किसके रेगुलेशन में? हार्ट बीट के रेगुलेशन में भी बहुत बड़ी भूमिका अदा करता है। अब समझना, कंसंट्रेशन जो होता है कैल्शियम आयन का ब्लड प्लाज्मा में हंड्रेड एमजी पर लीटर होता है। ठीक है, और this concentration is maintain by two hormone, calcitonin और पैराथायरॉइड। और ये कंसंट्रेशन को कौन मेंटेन करता है? दो हार्मोन मेंटेन करते हैं, कैल्सिटोनिन एंड पैराथायरॉइड। अब मैं इन हार्मोन की मैकेनिज्म अगर बताऊंगा तो बहुत बड़ा लेक्चर हो जाएगा, मुझे सिर्फ छोटी-छोटी इनके बायोलॉजिकल एक्शन के बारे में बात करनी थी, वो मैं आप लोगों के सामने ला दिया है। बोलो क्लियर हो गया? बोलो क्लियर हो गया। मैग्नीशियम और कैल्शियम बहुत बड़ा रोल अदा करते हैं बायोलॉजिकल प्रोसेस में। मैग्नीशियम आयन बहुत सारे एंजाइम को एक्टिवेट करता है। मैग्नीशियम आयन क्लोरोफिल ए में पाया जाता है जो फोटोसिंथेसिस के लिए इंपॉर्टेंट है। 99% बॉडी में कैल्शियम किसमें फॉर्म पाया जाता है? हड्डियों में पाया जाता है, टीथ में पाया जाता है। कैल्शियम आयन इंपॉर्टेंट होता है ब्लड क्लॉटिंग के लिए, ब्लड क्लॉटिंग के लिए। इसके अलावा मसल, मसल कॉन्ट्रैक्शन को ट्रिगर करता है और हार्ट बीट का रेगुलेशन करता है। कैल्शियम आयन कितना होता है? करीब 100 मिलीग्राम पर लीटर पाया जाता है बॉडी में, ठीक है, ब्लड प्लाज्मा में। और इसके लेवल को मेंटेन करने के लिए दो हार्मोन होते हैं, कैल्सिटोनिन और पैराथायरॉइड। चलो ये हो गया कैल्शियम और मैग्नीशियम और पोटेशियम और सोडियम का बायोलॉजिकल सिग्निफिकेंस। नोट डाउन कर लिया? अगर नोट डाउन कर लिया तो अगली कहानी देखते हैं अपन। What happen when sodium metal is dropped in water? Sodium metal को आप पानी में ड्रॉप कर दो, चलो क्या होगा? सोडियम मेटल को अगर अपन ने पानी में ड्रॉप करा, आप लोगों ने देखा होगा जो भी अल्कली मेटल होती है उनको जनरली केरोसिन या पेट्रोलियम सब्सटेंसेस में रखा जाता है। ऐसे ही अगर आपने सोडियम को पानी में ड्रॉप करा तो सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाओ, हाइड्रोजन गैस निकली। लेकिन ये हाइड्रोजन गैस जब निकलती है तो बेटा ये रिएक्शन इतनी विगरस होती है, इतनी एक्सोथर्मिक होती है कि पूछिए मत। तो hydrogen gas is evolve which catches fire due to the exothermicity of the reaction. तो समझना, वही मैंने कहा ना कि जब सोडियम को पानी में आप डालोगे तो आपको पता चलेगा इतनी खतरनाक आग निकलती है। क्या निकलती है? इतनी खतरनाक आग निकलती है। क्यों निकलती है? क्योंकि जो हाइड्रोजन गैस निकल रही है which readily catches the fire. तो सोडियम को पानी में आपने डाला तो NaOH निकलता है और हाइड्रोजन गैस निकलती है। चलो ठीक है, अगर sodium metal heat heated in free supply of air, अब भी मैंने बोला कि सोडियम को अगर एयर की प्रेजेंस में गर्म करेंगे तो सबसे पहले बनेगा, क्या बनेगा? Na2O, सोडियम ऑक्साइड बनेगा, जो कि माइनर होगा, जो कि माइनर होगा। वो सोडियम ऑक्साइड, वो सोडियम ऑक्साइड फिर ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कर लेगा और सोडियम परऑक्साइड बनेगा। क्या बनेगा? सोडियम परऑक्साइड बनेगा, जो कि मेजर प्रोडक्ट होगा। पहले इतना नोट डाउन कर लो, सोडियम को अगर पानी में डाला तो क्या बना? NaOH बना और हाइड्रोजन गैस मिली निकली, जिसकी वजह से ये रिएक्शन कैसी होगी? बहुत ज्यादा एक्सोथर्मिक होगी और it readily catches the fire. दूसरी बात, अगर हमने सोडियम मेटल को फ्री सप्लाई ऑफ एयर में गर्म करा तो क्या बनेगा? सोडियम ऑक्साइड बनेगा, जो कि माइनर होगा। लेकिन यही सोडियम ऑक्साइड अभी मैं देख, दिखाने जा रहा हूं, इतना नोट डाउन कर लिया तो यही सोडियम ऑक्साइड, यही सोडियम ऑक्साइड फिर से ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कर जाएगा और सोडियम परऑक्साइड बन जाएगा। इसे कहते हैं सोडियम परऑक्साइड, अपन ऑलरेडी देख चुके हैं। सोडियम परऑक्साइड बन जाएगा जो कि मेजर प्रोडक्ट होगा। जो कैसा प्रोडक्ट होगा? मेजर प्रोडक्ट होगा। बोलो क्लियर है?
बोलो क्लियर है। तीसरी चीज पूछ रहा है कि अगर sodium peroxide dissolved in water, अगर सोडियम परऑक्साइड को पानी में रिएक्शन कराए, पानी से रिएक्शन कराए तो आपके NaOH का फॉर्मेशन हो गया, NaOH का फॉर्मेशन हो गया और हाइड्रोजन परऑक्साइड बनेगी। क्या बनेगी? हाइड्रोजन परऑक्साइड बनेगी। क्लियर हो गया। तो हमने देख लिया भैया सोडियम की रिएक्शन किसके साथ देखी, सबसे पहले सोडियम की रिएक्शन देखी पानी के साथ, फिर हमने सोडियम की रिएक्शन देखी ऑक्सीजन के साथ, तो पहले सोडियम ऑक्साइड फिर सोडियम परऑक्साइड, फिर अगर हमने सोडियम की, आ, की सॉरी सोडियम परऑक्साइड की रिएक्शन करी किसके साथ कर दी, सोडियम परऑक्साइड को पानी में डाला, सोडियम परऑक्साइड को पानी में डाला तो अपना क्या बन गया, सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन परऑक्साइड बना। क्या बना? हाइड्रोजन परऑक्साइड बना। ठीक है सर, कॉन्सेप्ट क्लियर है। क्या बन गया? हाइड्रोजन परऑक्साइड बन गया। क्या समझते चल रहे हैं आप? हर क्वेश्चन मैं आपके सामने एकदम बेसिक तरीके से लेके आया हूं ताकि सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाएं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन। Comment on each of the following observation. The mobility of alkali metal ion in aqueous solution. अगर आप देख रहे हैं मोबिलिटी अल्कली मेटल की इन एक्वस सॉल्यूशन, इस पे क्या कमेंट करना चाहेंगे? मैं कुछ कह नहीं रहा, मैं कॉन्सेप्ट बता रहा हूं। देखना, आपके पास सोडियम आयन है, आपके पास पोटेशियम, लिथियम आयन है, सोडियम आयन है, पोटेशियम आयन है, रूबिडियम आयन है, सीजियम आयन है। ठीक है, सोडियम का साइज छोटा है, इसका साइज बड़ा है, इसका साइज और बड़ा है, इसका साइज और बड़ा है, इसका साइज और बड़ा है। अब मेरी बात सुनिएगा, इसका साइज छोटा है तो इसका हाइड्रेशन ज्यादा होगा। देखना, हाइड्रेशन ज्यादा करा मैंने, छोटा पैकेट बड़ा धमाका। साइज छोटा है तो हाइड्रेशन ज्यादा होगा, छोटा पैकेट बड़ा धमाका, साइज छोटा है तो हाइड्रेशन ज्यादा हुआ। पूरे पानी के मॉलिक्यूल ने इसे घेर लिया। इसका हाइड्रेशन थोड़ा कम होगा, इसका हाइड्रेशन थोड़ा कम होगा, इसका हाइड्रेशन थोड़ा कम होगा। ठीक है, साइज और बढ़ता गया, हाइड्रेशन और कम होता चला गया, हाइड्रेशन और कम होता चला गया, हाइड्रेशन और कम होता चला गया, साइज और बढ़ा, हाइड्रेशन और कम होता चला गया, हाइड्रेशन और कम होता चला गया। ठीक है, साइज और बढ़ा, हाइड्रेशन और कम होता चला गया। तो जब आपने क्या बोल रहा था question, comment the comment on each of the following observation, the mobility of alkali metal ion in aqueous solution. तो जैसे ही आपने पानी में डाला, ये आयन आपको बहुत बड़ा दिख रहा है, बहुत बड़ा दिख रहा है, या बहुत मोटा आयन दिख रहा है, बहुत मोटा आयन दिख रहा है। ठीक है, अब कोई बहुत मोटा इंसान है, जब वो चलेगा चलेगा तो भैया इधर टकराएगा, उधर टकराएगा, इधर टकराएगा, उधर टकराएगा, और जो दुबला पतला आदमी है, इधर चला मैं उधर चला, जाने का हमें किधर चला, अरे फिसल गया, ये इधर उधर भाग जाएगा। इसी वजह से हम कहते हैं कि लिथियम जिसका हाइड्रेशन सबसे ज़्यादा हो रहा है उसकी मोबिलिटी कैसी है, सबसे कम है, और नीचे जाने पे मोबिलिटी क्या होती जा रही है, बढ़ती जा रही है। क्या आप देख पा रहे हैं, the mobility of alkali metal ion caesium की सबसे ज़्यादा। तो मैं बोल सकता हूं स्मॉलर द साइज, अब मैं इसको बुकिश लैंग्वेज के तौर पे बता देता हूं, smaller the size of the ion, ion का जितना छोटा साइज होगा मोर इजीली हाइड्रेट होगा। Hence greater the mass of the greater the mass of the hydrated ion and hence lower its ionic mobility. जितना छोटा साइज होगा उसका उतना ज्यादा हाइड्रेशन होगा और पानी का हाइड्रेटेड आयन बहुत बड़ा हो जाएगा और इसकी मोबिलिटी घट जाएगी। Since the extended of hydration decrease in the order, इसीलिए हाइड्रेशन, अ, किस फॉर्म में घट रहा है, इसका हाइड्रेशन सबसे ज्यादा, फिर सोडियम का, फिर पोटेशियम का, फिर रुबिडियम का, फिर सीजियम का, इसीलिए मोबिलिटी कैसी होगी इस ऑर्डर में देखने मिलेगी। ये कॉन्सेप्ट मैंने आपको अपने तरीके से बता दिया और ये बुकिश लैंग्वेज के फॉर्म में है। छोटा आयन था, ज्यादा हाइड्रेशन, देखो ऑर्डर ऑफ हाइड्रेशन देखना, एक्सटेंट ऑफ हाइड्रेशन देखना, छोटा आयन था ज्यादा हाइड्रेशन, और जिसका ज्यादा हाइड्रेशन उसकी मोबिलिटी सबसे कम, उसकी मोबिलिटी सबसे कम। तो इसको इस टर्म में भी देख सकते हैं, नीचे जा रहे हैं, नीचे जा रहे हैं हम, हाइड्रेशन क्या हो रहा है, छोटा पैकेट बड़ा धमाका, हाइड्रेशन ज्यादा, तो नीचे जाने पर हाइड्रेशन कम हो रहा है, तो मोबिलिटी क्या हो रही होगी, मोबिलिटी क्या होती जा रही होगी, बढ़ती जा रही होगी। दोनों टर्म मैंने अपनी लैंग्वेज में आप लोगों को लिखा दिया। क्लियर है? क्लियर है? नीचे जा रहे हैं, हाइड्रेशन क्या होता जा रहा है, कम होता जा रहा है, हाइड्रेशन कम हो रहा है तो मोबिलिटी बढ़ती जा रही है। ठीक है, छोटा आयन जो दिख रहा होगा इधर चला उधर चला, उसकी मोबिलिटी ज्यादा होगी। ठीक है सर, सीख गए, ठीक है सर, सीख गए। प्लीज इसे नोट डाउन कर लो। पहली चीज को मैंने बता दिया आप लोगों को, पहले टर्म को मैंने आप लोगों को क्लियर कर दिया। दूसरा देखना, lithium is only alkali metal to form nitride directly. Lithium एक अकेली अल्कली मेटल है जो नाइट्रोजन से रिएक्शन करके नाइट्राइड बनाती है, बाकी कोई नहीं बनाते। क्यों? क्योंकि लिथियम मैग्नीशियम के साथ डायगोनल रिलेशनशिप शो करती है और ग्रुप टू के सारे मेंबर नाइट्राइड बनाते हैं, लेकिन ग्रुप वन में सिर्फ लिथियम है जो कि नाइट्राइड बनाता है। तो क्या लिखा है, because of the diagonal relationship of lithium and magnesium. Question ये है, lithium is the only alkali metal to form a nitride directly. तो क्या लिख रहा हूं मैं, because of the diagonal relationship of lithium and magnesium, lithium like magnesium form a nitride while other alkali metal do not form. Lithium nitrogen के साथ रिएक्शन करके लिथियम नाइट्राइड बना लेता है। ठीक है सर, क्लियर हो गया। ठीक है सर, क्लियर हो गया। बोलो क्लियर है। अगला क्वेश्चन क्या है, कोई मेटल प्लस टू दो इलेक्ट्रॉन लेके मेटल सॉलिड में कन्वर्ट हो रही है, जहां पे कैल्शियम, स्ट्रोंशियम और बेरियम है, इज नियरली सेम। इन सबके लिए इलेक्ट्रोड पोटेंशियल नियरली सेम होता है। बेटा कोई भी इलेक्ट्रोड पोटेंशियल तीन चीजों पे डिपेंड करता है, समझना। इलेक्ट्रोड पोटेंशियल तीन चीजों पे डिपेंड करता है, या तो एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन पे, आयोनाइजेशन एनर्जी पे और एंथैल्पी ऑफ हाइड्रेशन पे। अब अगर हम तीनों का सम देखें तो कैल्शियम की बात करें, स्ट्रोंशियम की बात करें, बेरियम की बात करें, तीनों का कंबाइन इफेक्ट, इन तीनों का कंबाइन इफेक्ट कैसा आता है, इक्वल आता है। कैसा आता है, इक्वल आता है। इसीलिए इन सब का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल भी कैसा होता है, इक्वल होता है। तो क्या लिखा है देखो, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल डिपेंड करता है तीन फैक्टर पे, एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन, ठीक है, ionization and enthalpy of hydration. Since the combined effect of these factor is approximately the same for calcium, strontium and barium, therefore electrode potential are nearly कांस्टेंट। आपसे पूछा जाएगा कैल्शियम, स्ट्रोंशियम, बेरियम का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कांस्टेंट क्यों होता है, तो ये इलेक्ट्रोड पोटेंशियल तीन फैक्टर पे डिपेंड कर रहा है। कई जगह पे आपको एंथैल्पी ऑफ सब्लिमेशन भी देखने मिल जाएगा। यहाँ एंथैल्पी कि सॉलिड को सीधे आपने किस में कन्वर्ट कर दिया, सॉलिड को सीधे आपने किस में कन्वर्ट कर दिया, गैस में कन्वर्ट कर दिया, या लिक्विड को गैस में कन्वर्ट करा। तो भैया ये तीन चीजों पे डिपेंड करता है, enthalpy of vaporisation, ionisation enthalpy और एंथैल्पी ऑफ हाइड्रेशन। इसीलिए हम कहते हैं कि तीनों का कंबाइन इफेक्ट तीनों के लिए बराबर आता है। तीनों का कंबाइन इफेक्ट, ये जो तीन फैक्टर हैं इनको अगर कंबाइन करोगे तीनों के लिए इक्वल आता है रिजल्टेंट इनका, इसीलिए इलेक्ट्रोड पोटेंशियल भी कैसा होता है, नियरली कांस्टेंट होता है। कैसा होता है, नियरली कांस्टेंट होता है। बोलो क्लियर हो गया? बोलो क्लियर हो गया? क्या आगे बढ़ूं, क्या आगे बढ़ जाऊं, क्या आगे बढ़ जाऊं? चलो अगर इतना क्लियर है तो आगे बढ़ाता हूं कहानी को। देखिएगा नेक्स्ट चीज, नेक्स्ट चीज देखिएगा, state as to why a solution of sodium carbonate is alkaline. समझना, सोडियम कार्बोनेट का सॉल्यूशन अल्कलाइन क्यों होता है, ठीक है भैया। तो सोडियम कार्बोनेट का सॉल्यूशन अगर अल्कलाइन है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अगर सोडियम कार्बोनेट का सॉल्यूशन अल्कलाइन है मतलब इसको पानी में डाल दो, अगर अल्कलाइन है मतलब पानी में डाला, देखो हमने Na2CO3 को पानी में डाला, जैसे ही Na2CO3 को पानी में डाला आपका क्या बन गया, NaOH बन गया और H2CO3 बन गया। NaOH स्ट्रॉन्ग बेस है, जबकि, जबकि अपना H2CO3 कैसा है, वीक बेस है, जबकि अपना H2CO3 कैसा है, वीक बेस है। अगर ऐसा है कि N A two C, NaOH strong base है और H2CO3, ऐसा लग रहा था भूत आ गया, एक बार में जज्बात बदल दिए उसने, समझ रहे हैं, पढ़ाते पढ़ाते उसने जज्बात बदल दिए। देखो मैंने टच करा और दूसरी स्क्रीन ओपन हो गई, तो लॉजिक समझना, कोई बात नहीं, टेक्न-, टेक्निकल चीजें हो जाती हैं चीजें। A solution of sodium carbonate is alkaline. जैसे ही आप सोडियम कार्बोनेट को पानी में डालेंगे आपको सोडियम हाइड्रोक्साइड मिलेगा और कार्बोनिक एसिड मिलेगा, H two C O three. H two C O three weak acid है लेकिन N A O H strong base है। जब दो लोग आ रहे हैं, एक स्ट्रॉन्ग आदमी है एक वीक आदमी है, तो डोमिनेट वो करेगा जो कि स्ट्रॉन्ग हो। तो N A two C O three is a salt of weak acid, carbonic acid and a strong base and sodium hydroxide, ठीक है, आ, क्या लिखा है, Na2CO3 is a salt of weak acid, carbonic acid and a strong base sodium hydroxide. Therefore it undergo hydrolysis to produce strong base NaOH and hence its aqueous solution is alkaline in nature. इतनी पंचायत करने की जरूरत नहीं है। Na2CO3 का सॉल्यूशन अल्कलाइन क्यों होता है, क्योंकि Na2CO3 को जब पानी के साथ रिएक्शन कराया अपन ने तो अपना NaOH मिला जो कि स्ट्रॉन्ग बेस है और कार्बोनिक एसिड मिला जो कि वीक एसिड है, तो अफेक्ट वो दिखाएगा जो कि स्ट्रांग हो, इसलिए फाइनल सॉल्यूशन कैसा आता है, बेसिक इन नेचर होता है। कैसा होता है, बेसिक इन नेचर होता है। प्लीज नोट डाउन करें इसे, प्लीज नोट डाउन करें इसे। चलो अगले क्वेश्चन की बात करें। Alkali metals are, Prepared by electrolysis of their fused chloride. अभी हमने देखा था जैसे NaCl का यूज करके एक क्वेश्चन आया था कि NaCl का यूज करके सोडियम मेटल बनाओ, सोडियम मेटल बनाओ, और हमने डाउन सेल का यूज करा था। सेम वही क्वेश्चन है कि alkali metals are prepared by electrolysis of their fused chloride. तो क्वेश्चन क्या है, इसका आंसर मैं आपके सामने रखता हूं, देखिएगा। पहले क्वेश्चन नोट डाउन करते हुए चलें तो लिखा है since discharge potential of alkali metal is too much high. जो अल्कली मेटल होती है उनका डिस्चार्ज पोटेंशियल कैसा होता है, बहुत ज्यादा हाई होता है, rather than that of the hydrogen. किसकी तुलना में, हाइड्रोजन की तुलना में। Therefore when the aqueous solution of alkali metal chloride is subjected to hydrolysis, इसीलिए जब इनका एक्वस सॉल्यूशन, याद रखना हम इनके फ्यूज्ड सॉल्यूशन से बना रहे हैं, अगर हमने इसका एक्वस सॉल्यूशन, अ, किसी मेटल क्लोराइड का सब्जेक्ट करा इलेक्ट्रोलिसिस के दौरान, hydrogen instead of the alkali metal is produce, तो आपकी हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस होगी instead of metal at cathode. Therefore to prepare alkali metal electrolysis of their fused sodium chloride is carried out. इसीलिए अगर हमें इनका क्या बनाना है, इसीलिए हमें अगर अल्कली मेटल बनाना है तो इनका फ्यूज्ड सॉल्यूशन लेते हैं, ना कि एक्वस सॉल्यूशन। लॉजिक समझ आया? इनका डिस्चार्ज पोटेंशियल जो होता है वो बहुत ज़्यादा हाई होता है, किसकी तुलना में, हाइड्रोजन की तुलना में। इसीलिए अगर आपने इनका एक्वस सॉल्यूशन ले लिया तो कैथोड पे हाइड्रोजन मिलेगी ना कि मेटल, इसीलिए आप इनका फ्यूज्ड सॉल्यूशन लेते हैं। क्वेश्चन क्लियर हुआ आप लोगों को? क्वेश्चन क्लियर हुआ क्या था? Alkali metals are prepared by electrolysis of their fused sodium fused chloride, ना कि एक्वस सॉल्यूशन इनका यूज किया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन समझिएगा, ठीक है, नोट डाउन करा इसे। अगला क्वेश्चन वही है, देखना। Sodium is found to be more useful than potassium. Sodium potassium की तुलना में ज्यादा यूजफुल है, बताइए। तो sodium ions are found primarily in the blood plasma. अभी मैंने बताया था सोडियम आयन कहां पाए जाते हैं, ब्लड प्लाज्मा में पाए जाते हैं, ठीक है। And in, uh, the interstitial fluid, और कहां पाए जाते हैं, इंटरस्टिशियल फ्लूइड में पाए जाते हैं, which surrounds the cell, while potassium ion present within the cell fluid. अभी हमने बात करी थी sodium ion help in the transmission of nerve signal. Sodium ion किसमें हेल्प करते हैं, ट्रांसमिशन ऑफ नर्व सिग्नल में, and in regulating the flow of water across the cell membrane, और water across the cell membrane, ठीक है, and in the transport of sugar, और किसमें यूजफुल होते हैं, ट्रांसपोर्ट ऑफ शुगर में और अमीनो एसिड में into the cell. Thus sodium is found to be more useful than potassium. इसका अल्टीमेटली निष्कर्ष क्या है, sodium ion outside the cell पाए जाते हैं ब्लड प्लाज्मा में और इंटरस्टिशियल स्पेस में, ठीक है, और किसमें यूजफुल होते हैं, और पोटेशियम तो अंदर है भैया, अंदर है, कुछ कर नहीं पा रहे हैं। सोडियम आयन क्या कर रहे हैं, ग्लूकोज का ट्रांसपोर्ट कराने में हेल्प कर रहे हैं, अमीनो एसिड का ट्रांसपोर्ट कराने में हेल्प कर रहे हैं सेल के अंदर, ताकि सेल को क्या न्यूट्रिशन मिल सके, इसीलिए सोडियम आयन ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं किसकी तुलना में, पोटेशियम आयन की तुलना में। क्या तीनों चीज़ें क्लियर हो गई, तीनों चीज़ें क्लियर हो गई, तीनों कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए। बहुत बढ़िया तरीके के आंसर मैं आपके सामने लेके आया हूं ताकि आप तहलका मचा सकें। सोडियम कार्बोनेट का सॉल्यूशन अल्कली क्यों होता है, क्योंकि भैया ये सोडियम हाइड्रोक्साइड और एच टू सी ओ थ्री देगा। अल्कली मेटल प्रिपेयर किए जाते हैं फ्यूज सॉल्यूशन से, क्योंकि एक्वस सॉल्यूशन अगर यूज करेंगे तो हाइड्रोजन चली जाएगी। फिर सोडियम फाउंड है मोर यूजफुल देन पोटेशियम, वजह क्या है, क्योंकि sodium is found to be more useful than potassium, क्योंकि sodium ion outside the cell है, बहुत सारे काम कर रहा है, बता दिए मैंने क्या क्या काम कर रहा है। अब सिंपल सी इक्वेशन है, बैलेंस इक्वेशन लिखनी है आपको। अगर Na2O2 की वाटर के साथ रिएक्शन करें, अगर Na2O2 की वाटर के साथ, अब भी अपन ने देखा था सोडियम परऑक्साइड को पानी में डालेंगे तो क्या मिल जाएगा, NaOH और हाइड्रोजन परऑक्साइड मिल जाएगा, देख लिया अपन ने। KO2 को पानी में डालेंगे, KO2 को पानी में डालोगे बेटा तो आपको KOH मिल जाएगा, हाइड्रोजन परऑक्साइड मिल जाएगा और O2 मिल जाएगा। बोलो क्लियर है, बोलो क्लियर है। और अगर इसके मैंने K O, अ, KO2 के चार मॉलिक्यूल ले लिए तो KOH मिलेगा और ऑक्सीजन मिल जाएगा, ठीक है सर। और अगर सोडियम ऑक्साइड की CO2 के साथ रिएक्शन कराए तो सोडियम कार्बोनेट बन जाएगा। क्या बन जाएगा, सोडियम कार्बोनेट बन जाएगा। अभी हमने बात करी थी सोडियम परऑक्साइड को पानी में डालते हैं तो सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन परऑक्साइड मिलता है। सब चीजें बार बार रिपीट हो रही है। KO2 को पानी में डाले, दो मॉलिक्यूल लोगे तो KOH, H2O2 और O2, लेकिन अगर आपने चार मॉलिक्यूल ले लिए तो KOH और O2 मिलेगा, ठीक है। और Na2O को CO2 के साथ रिएक्शन कराए तो Na2CO3 मिल जाएगा। सिंपल कहानी थी, बोलो क्लियर है, बोलो क्लियर है, क्या कोई डाउट होना तो नहीं चाहिए। बढ़ाऊं कहानी को आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा मेरा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, how would you explain the following observation, ठीक है। Beryllium oxide is insoluble but barium sulphate is soluble in water. अब समझिएगा बेरिलियम ऑक्साइड कैसा है, ऑलमोस्ट इनसॉल्युबल है, लेकिन बेरिलियम सल्फेट जो होता है सॉल्युबल होता है पानी में, इसकी वजह बताइए। तो देखिए because of the smaller size, समझना बेरिलियम का कैसा है, स्मॉलर साइज है, वो तो सबको ही पता है, ग्रुप का पहला मेंबर है, तो इसकी आयोनाइजेशन एंथैल्पी भी कैसी होगी, बहुत ज्यादा हाई होगी, ठीक है, और एंड हायर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, और हायर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी होगी। अब beryllium oxide is essentially covalent, बिल्कुल सही है भैया, बेरिलियम ऑक्साइड कोवेलेंट नेचर का होता है, and it is insoluble in water, और इसीलिए इनसॉल्युबल है पानी में। लेकिन इसी के बदले अगर बेरिलियम सल्फेट की बात करें, किसकी बात करें, बेरिलियम सल्फेट की बात करें, ये आयनिक नेचर का है और स्मॉल, ये in contrast BeSO4 is ionic in nature. Further, because of small size of beryllium ion, the hydration energy of beryllium sulfate is much more higher than its lattice energy and, uh, hence BeSO4 is highly soluble in water. क्या समझ आया, बेरिलियम ऑक्साइड इनसॉल्युबल क्यों था पानी में, क्योंकि भैया बेरिलियम का साइज छोटा, आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा, ठीक है, और हाई इलेक्ट्रोनिगेटिविटी, इसमें ऑक्सीजन का भी रोल हो जाता है, क्यों, ठीक है, और beryllium is, uh, beryllium oxide essentially covalent हो जाता है, क्या हो जाता है, असेंशियली कोवेलेंट। अगर कोवेलेंट हो रहा है तो पानी में सॉल्युबल नहीं होगा। लेकिन बेरिलियम सल्फेट सॉल्युबल क्यों है, क्योंकि हाइड्रेशन एंथैल्पी ज्यादा हो जाती है लैटिस एंथैल्पी की तुलना में। बार बार ये कॉन्सेप्ट बता चुका हूं, ठीक है सर, नोट डाउन करें इसे, नोट डाउन इसे करें।
Small size, high ionization enthalpy और हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वजह से ये कोवेलेंट हो जाता है और इनसॉल्युबल। लेकिन BeSO4 soluble क्यों है? क्योंकि हाइड्रेशन एंथैल्पी ज्यादा है लैटिस एंथैल्पी की तुलना में, ठीक है। अब समझना, सेम वही लिखा है, बेमक केसर बारह, बे-, बेरियम ऑक्साइड सॉल्युबल है लेकिन बेरियम सल्फेट इनसॉल्युबल है, बेरियम सल्फेट इनसॉल्युबल है, ठीक है। समझना ऐसा क्यों, समझना ऐसा क्यों, बेरियम ऑक्साइड सॉल्युबल है, both barium oxide and barium sulphates are ionic, दोनों के दोनों आयनिक होते हैं। However the size of O minus two ion is much more smaller. ये ऑक्सीजन माइनस टू का जो साइज होता है बहुत छोटा होता है, लेकिन सल्फेट का साइज कैसा होता है, बड़ा होता है। सल्फेट का साइज कैसा होता है, बड़ा होता है। Since a bigger anion stabilize bigger cation, तो ये जो बिगर एनायन है वो स्टेबिलाईज कर रहा है बिगर कैटायन को, ठीक है। More than a smaller anion stabilize a bigger cation, और तुम छोटे हो, तुम स्टेबिलाईज नहीं कर पा रहे हो, therefore lattice energy of BaO is much smaller than BaSO4, hence B A, BaO is soluble और BaSO4 कैसा होगा, इनसॉल्युबल होगा। अब समझना, मैं आपको सिंपल तरीके से बताता हूं। आपके पास बेरियम ऑक्साइड है और बेरियम सल्फेट है, ठीक है। ये लार्ज है और तुम स्मॉल हो, तुम कैसे हो, स्मॉल हो, ठीक है। ये लार्ज है और सल्फेट आयन भी कैसा है, लार्ज है, सल्फेट आयन भी कैसा है, लार्ज है। अब ये लार्ज लार्ज एक दूसरे को स्टेबिलाईज कर रहे हैं, स्टेबिलाईज कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, लार्ज लार्ज एक दूसरे को स्टेबिलाईज कर रहे हैं, और अगर लार्ज स्टेबिलाईज कर रहा है एक दूसरे को तो भैया ये कैसा हो जाएगा, इनसॉल्युबल हो जाएगा। लेकिन ये लार्ज ये स्मॉल ये कैसा हो जाएगा, सॉल्युबल हो जाएगा। सेम यही कहने की कोशिश कर रहा है, बेरियम ऑक्साइड बेरियम सल्फेट दोनों आयनिक कंपाउंड है। However the size of O minus two ion is much more smaller than sulphate ion, ठीक है। Since a bigger anion stabilize bigger cation and more than a smaller anion stabilize bigger cation, therefore lattice energy of BaO is much smaller. BaO में लैटिस एनर्जी कैसी हो जाएगी, बहुत कम हो जाएगी, किसकी तुलना में, BaSO4 की तुलना में, इसलिए BaSO4 कैसा हो जाएगा, इनसॉल्युबल, और BaO कैसा हो जाएगा, सॉल्युबल हो जाएगा। प्लीज नोट डाउन करें इसे, प्लीज नोट डाउन करें इसे। क्लियर है, क्लियर है, नोट डाउन करा। फिर अगले उस पर आता हूं मैं, अगले उस पर आता हूं मैं, थ्योरेटिकल क्वेश्चन है सारे। चलो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के बारे में बात करता हूं। लिखा हुआ है lithium iodide is more soluble than potassium iodide in ethanol. चलो भैया, आपने अगर फजान रूल पढ़ा होगा, आपके पास दिया है लिथियम आयोडाइड और आपके पास दिया पोटेशियम आयोडाइड, ठीक है, क्या दिया, पोटेशियम आयोडाइड, दोनों आयोडाइड आयोडाइड है, दोनों क्या है, आयोडाइड आयोडाइड है। अब समझना, लिथियम का साइज, एनायन तो कॉमन है, एनायन के बारे में बात नहीं करेंगे, अब बात करेंगे कैटायन के बारे में। कैटायन के पास होता है पोलराइजिंग पावर, क्या होता है, पोलराइजिंग पावर। फजान रूल कहता है कैटायन के पास है पोलराइजिंग पावर, ठीक है, पोलराइजिंग पावर होता है चार्ज अपॉन रेडियस। अगर रेडियस छोटी है तो पोलराइजिंग पावर ज्यादा होगा, मतलब इसकी पोलराइजिंग पावर ज्यादा है। और अगर पोलराइजिंग पावर ज्यादा है तो कोवेलेंट कैरेक्टर भी ज्यादा होगा, कोवेलेंट कैरेक्टर भी ज्यादा होगा। और अगर कोवेलेंट कैरेक्टर ज्यादा है मतलब कंपाउंड ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में सॉल्यूबल होंगे, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में सॉल्यूबल होंगे, सॉल्वेंट में सॉल्यूबल होंगे, सॉल्यूबल होंगे। अब क्या पूछ रहा है समझना, अब क्या पूछ रहा है सुनना। Lithium is much smaller than potassium ion, therefore according to Fajans rule. तो फजान रूल हमको क्या कहता है, lithium ion can polarize bigger, uh, iodide ion, uh, to a greater extent than potassium. बिल्कुल सही है, पोलराइजिंग पावर इसका ज्यादा है। As a result lithium iodide is more covalent, ज्यादा कोवेलेंट कैरेक्टर होगा पोटेशियम आयोडाइड की तुलना में, और इसीलिए मोर सॉल्युबल होगा ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में लाइक इथेनॉल में। सिंपल सी कहानी है, सिंपल तरीके से आपके सामने लेके आया हूं। और हमेशा एक बात कहता हूं बेटा, किसी भी कॉन्सेप्ट को पढ़ना है तो फजान रूल अगर आपको नहीं पता है तो पहले Magnet Brains फजान रूल करके बत-, देखिए, केमिकल बॉन्डिंग में मैंने सब कुछ बताया हुआ था। ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इसीलिए मैंने एकदम सिस्टमेटिक तरीके से आपको नोट्स प्रोवाइड कर रहा हूँ, सिस्टमेटिक तरीके से एकदम सारे नोट्स प्रोवाइड कर रहा हूँ। चलो अगर ऐसा है तो आगे बढ़ाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिएगा लिखा है which of the alkali metal is having least melting point. किसका लीस्ट मेल्टिंग पॉइंट है समझना। आपके पास है sodium, potassium, rubidium, caesium. Size छोटा, थोड़ा बड़ा, थोड़ा बड़ा और बढ़ता गया। अब इसका साइज छोटा है, साइज कैसा है, स्मॉल है। अगर साइज स्मॉल है तो एक सोडियम एटम दूसरे sodium atom most efficient packing करेंगे और मेटालिक बॉन्डिंग कैसी होगी इसमें, मेटालिक बॉन्डिंग कैसी होगी, मेटालिक बॉन्डिंग कैसी होगी, मेटालिक बॉन्डिंग स्ट्रांग होगी। साइज छोटा है तो छोटे-छोटे लोग की पैकिंग अच्छी होती है, छोटे-छोटे की पैकिंग अच्छी होती है, लेकिन इसका साइज कैसा हो गया, साइज कैसा हो गया, बढ़ गया। तो मेटालिक बॉन्डिंग कैसी हो गई, मेटालिक बॉन्डिंग कैसी हो गई, मेटालिक बॉन्ड कैसा पड़ गया, वीक पड़ गया। कैसा पड़ गया, वीक पड़ गया। और अगर मेटालिक बॉन्ड वीक पड़ गया तो भैया बॉन्ड आसानी से टूट जाएगा और मेल्टिंग पॉइंट क्या हो जाएँगे, घट जाएँगे। क्या हो जाएँगे, घट जाएँगे। इसका मेल्टिंग पॉइंट कैसा होगा, ज़्यादा होगा, लेकिन इसका मेल्टिंग पॉइंट कैसा हो जाएगा, घट जाएगा। तो आंसर क्या होना चाहिए, सीजियम। आंसर क्या होना चाहिए, caesium. Which one of the following alkali metal is having least melting point, answer क्या होना चाहिए, सीजियम। क्लियर है? सीजियम का मेल्टिंग पॉइंट सबसे कम होगा, सीजियम का मेल्टिंग पॉइंट सबसे कम होगा। बढ़ूं आगे, बढ़ जाऊँ आगे, चलिए देखिएगा, देखिएगा इस कहानी को अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Which one of the following alkali metal gives a hydrated salt? कौन सी अल्कली मेटल है जो हाइड्रेटेड सॉल्ट देती है? मुझे बताने की जरूरत नहीं है, हम ये क्वेश्चन ऑलरेडी कर चुके हैं। L I C L dot two H two O कौन हमें हाइड्रेटेड सॉल्ट दे रही थी? आंसर क्या होना चाहिए? आंसर होना चाहिए लिथियम। जो स्टार्टिंग से जुड़ा होगा लेक्चर में उसको कहानी समझ आ रही होगी कितने स्मूथ तरीके से हमने सारे कॉन्सेप्ट निपटा दिए। तो भैया which one of the following alkali metal give hydrated salt, answer कौन होगा? लिथियम। आंसर कौन होगा? लिथियम। ठीक है सर, क्लियर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखना, फिर बस खत्म होने पे है कहानी। Which one of the following alkaline earth metal carbonate is thermally the most stable? समझना, हम जैसे जैसे नीचे जाते जाते हैं भैया थर्मल स्टेबिलिटी क्या होती जाती है, बढ़ती जाती है। थर्मल स्टेबिलिटी क्या होती जाती है, बढ़ती जाती है। और अगर थर्मल स्टेबिलिटी क्या होती जा रही है, बढ़ती जा रही है कार्बोनेट की, क्या होती जा रही है, थर्मल स्टेबिलिटी बढ़ती जा रही है, तो आपके पास है बे मग के सर बारात, बेरियम, और ये इधर है कार्बोनेट, ठीक है, यह है कार्बोनेट। तो भैया बेरियम कार्बोनेट कैसा होगा, सबसे ज्यादा स्टेबल होगा। क्या होगा, सबसे ज्यादा स्टेबल होगा। हम जैसे जैसे नीचे जाते हैं थर्मल स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोनेट बढ़ती जाती है। यही मैंने कॉन्सेप्ट में बताया था आपको। क्या बताया था, यही मैंने कॉन्सेप्ट में आपको बताया था। जैसे जैसे नीचे जाते जाएँगे अल्कलाइन अर्थ मेटल के कार्बोनेट की थर्मल स्टेबिलिटी बढ़ती जाएगी। बोलो क्लियर हो गया? तो आंसर होना चाहिए B A C O three. Answer क्या होना चाहिए, B A C O three. Clear है, क्लियर है। चलो तो भैया इसी के साथ अपना s-block elements की NCERT एक्सरसाइजेस कंप्लीट होती हैं। जैसे कि मैंने कहा था कि जल्द मैं आपके सामने सारा चैप्टर कंप्लीट कर दूँगा, तो हमने कंप्लीट कर दिया। और अब बारी आती है अब इसके वन शॉट रिवीजन की। अगले लेक्चर में मैं इसका वन शॉट रिवीजन लेके आऊंगा, तो बने रहिएगा मेरे साथ। और मैं जैसे कि हमेशा कहता हूं, Magnet Brains बेटा क्लास केजी से आप ले लें और क्लास ट्वेल्थ तक चले जाएं, हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कर रहा है। यहाँ मैंने जितने क्वेश्चन आपको कराए, इससे पहले जो लेक्चर मैंने कराए थे सब कुछ था, लेकिन फिर भी मैंने यहाँ पे रिपीट करे, फिर भी मैंने यहाँ पे रिपीट करे। अब सारे क्वेश्चन लिख के अगर मैं कराता तो आप खुद ही सोचिए लेक्चर कितना लेंदी हो जाता, लेकिन मैंने कोशिश करी कि आपको बेस्ट से बेस्ट क्वालिटी तरीके से आप लोगों को दे सकूँ। और इसमें से कुछ क्वेश्चन तो एज इट इज़ NCERT के नीट और जेई में भी पूछे जा सकते हैं। अब इतने डेली बेसिस पे अगर टीचर्स आपके लिए मेहनत कर रहे हैं तो कई बार क्या होता है कि आप लोगों को वीडियो ढूँढने में प्रॉब्लम होती है। तो कुछ नहीं करना है, सिस्टमेटिक तरीके से Magnet Brains की बैक एंड पे जो टीम है आप लोगों के लिए हर चीज़ सिस्टमेटिक तरीके से अरेंज कर रही है। आपको हमारी वेबसाइट पे जाना है W W W dot magnet brains dot com. आप जैसे ही जाएंगे एक ऐसा पेज ओपन हो जाएगा, क्योंकि Magnet Brains इंडिया का टॉप मोस्ट चैनल है जो हंड्रेड परसेंट फ्री, अ, एजुकेशन प्रोवाइड करता है। आपको क्या करना है, आपको क्लास 11th या ट्वेल्थ के स्टूडेंट है तो आपको सिंगल क्लिक करना है।
जैसे मैं दोनों क्लासेस हैंडल कर रहा हूँ, सिंगल क्लिक करना है Class 11th पे। आप जैसे ही Class 11th पे क्लिक करेंगे, मैं और जितनी हमारी धांसू टीम है आपको पढ़ाते हुए दिख जाएगी, ठीक है। तो देखिएगा आप Chemistry का पार्ट 1 हम कंप्लीट कर चुके हैं, पार्ट 2 पे जाइएगा, पार्ट 2 पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे ये देखेंगे कि देखिए NCERT का डिटेल टॉपिक वाइज सिलेबस आपको एक्सप्लेनेशन दिया जाता है, हर चैप्टर का ओवरव्यू दिया जाता है, मैंने आपको बताया है। इसके अलावा चैप्टर वाइज समरी कराई जाती है, ठीक है। NCERT Solutions देखिए जो आज हमने करा है, फुल चैप्टर के वीडियो आपको अवेलेबल है, वन शॉट रिवीजन हर चैप्टर का। मैंने कहा कि इसके बाद वन शॉट रिवीजन आएगा और एमसीक्यू कराए जाते हैं। एमसीक्यू क्यों कराए जाते हैं? अगर आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, बेस वीडियो क्लियर है, NCERT एक्सरसाइजेस क्लियर है, एमसीक्यू पे उतरिए, तहलका मचाइए, आप तहलका मचा देंगे, ठीक है सर। अगर इतना कर लिया तो आपको हर चैप्टर के सिस्टमैटिक वीडियोज भी मिल जाएंगे। Chapter 1, chapter 2, chapter 3 आपको सिंगल क्लिक करना है, आप चैप्टर के सिस्टमैटिक वीडियोस देख सकते हैं। आप जैसे ही किसी चैप्टर पे क्लिक करेंगे मैं आपको पढ़ाता हुआ दिख जाऊंगा। इस तरीके से बेटा Magnet Brains आपको 100% बेस्ट से बेस्ट क्वालिटी एजुकेशन दे रहा है। अब ये जो हमारा फ्री एजुकेशन का मोटो है, इसे लोगों तक शेयर करिए। चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करिए। और मैं एक चीज़ हमेशा कहता हूं कि जिस जोश और जुनून के साथ हमने कहानी शुरू करी थी, आप कमेंट सेक्शन में बताइए। एक आध दो बार होता है वन शॉट रिवीजन में कि जोश और जुनून इधर उधर आप लोगों का हो सकता है, लेकिन कमेंट सेक्शन में बताइए क्या आप मुझसे जुड़े रहे या नहीं इतनी देर। अगर जुड़े रहे तो आपने तहलका मचा दिया, चैप्टर के बहुत सारे कॉन्सेप्ट आपने एक्स्ट्रा सीखे। अब मिलेंगे अगले लेक्चर में इसके वन शॉट रिवीजन के साथ, तब तक बने रहिए Magnet Brains के साथ। Thank you so much.